तो वो सेल तो आपने कर दी, लेकिन वो मेरी ज़रूरत नहीं थी। एक दफ़ा की डील भी हो गई, ट्रांजैक्शन भी होगी, लेकिन मेरा ट्रस्ट उस Sales पर्सन से ख़त्म हो गया। जो बिजनेस है उसमें प्रॉफिटेबिलिटी रिपीट ऑर्डर्स से होती है। तमाम कामयाब बिजनेसेस जो हैं वो कस्टमर रिटेंशन पे बात करते हैं। लॉयल्टी इतनी डेवलप हो गई कि मैं दूसरों को रिकमेंड करने लग गई। आ, मैं थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन करा दूं। मेरा नाम Uzma Kamal है और मैं Sales ट्रेनर हूँ, Sales कोच हूँ, मार्केटियर हूँ। From last three to four years मैं ट्रेनिंग एंड कंसल्टेंसीज में हूँ। इससे पहले मेरा प्रीवियसली एक्सपीरियंस था विद कॉर्पोरेट सेक्टर। मैंने पाकिस्तान की तीन लीडिंग टेलीकॉम ऑपरेटर्स को सर्व किया हुआ है, मोबिलिंक, वारिद, जोंग। इसके अलावा मैंने बेवरेजेस में भी काम किया हुआ है, कोका कोला बेवरेजेस में। और जो मेरा एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ था वो सारा sales, sales operation, marketing, brand activation, trade marketing, affinity marketing, so ये मेरे एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ हैं। लास्ट थ्री ईयर से जैसे मैंने आपको बताया मैं ट्रेनिंग और कंसल्टेंसीज़ की फील्ड से हूँ, वाबस्ता हूँ और uh, इसमें मैं नेशनल बिजनेस डेवलपमेंट प्रोग्राम की प्री क्वालिफाइड ट्रेनर और कंसल्टेंट भी हूँ। National Business Development is an initiative of SMEDA, आप सबको पता होगा, Small and Medium Size Enterprise Development Authority, उसके साथ भी मैं काम कर रही हूँ। इसके अलावा मैं दीगर और लीडिंग ब्रांड्स के साथ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स करवा चुकी हूँ और कंसल्टेंसीज दे चुकी हूँ। ये टॉपिक वैसे तो इतना कॉमन है और इतना ज़रूरी है कि बिज़नेस एज एन इंडिविजुअल आपको इन चीज़ों की समझ होनी चाहिए, चाहे आप अपना कारोबार करते हैं या आप कहीं जॉब करते हैं या आप कैरियर इसमें परसू करना चाह रहे हैं, तो Sales एंड Marketing की फील्ड एक ऐसी चीज़ है which is a backbone for every business. कोई भी बिजनेस जो है वो Sales एंड Marketing के बगैर चल ही नहीं सकता, ऐसा ही है। अच्छा देखिए, ये सेशन जो है वो मेरी तो ज़ाहिर बात है कोशिश होगी कि आप यहाँ से कुछ सीख के जाएं, लेकिन सिर्फ मेरी कोशिश काफ़ी नहीं होगी, आपकी एक्टिव पार्टिसिपेशन जो है वो बड़ी ज़रूरी है। तो पार्टिसिपेशन में आप बिल्कुल ना हिचकिचाइएगा। कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहें आप ड्यूरिंग the session भी पूछ सकते हैं, कोई अपना फीडबैक शेयर करना चाह रहे हैं, कोई हमें इंफॉर्मेशन देना चाह रहे हैं, you are most welcome. ठीक है, तो आपने एक्टिवली इसमें पार्टिसिपेट करना है। अच्छा जी, हमारा टॉपिक है जी Sales and Marketing in digital age. लेकिन इस टॉपिक पे डायरेक्ट जाने से पहले मैं ये चाहूँगी कि मैं थोड़ा सा Sales एंड Marketing बता सकूं आपको कि Sales एंड Marketing एक्चुअली क्या है। अब मेरा ख्याल है सभी समझते होंगे कि हम सबको पता है कि Sales एंड Marketing क्या है। तो Sales क्या है आपकी नज़र में? Sales क्या है? What is sales?
जिससे हम रेवेन्यू जनरेट करें।
जो भी चीज़ सेल होती है, उस से रेवेन्यू मिलता है।
रेवेन्यू जनरेट करने के लिए जी। और
जब हम गुड्स या सर्विसेज एक्सचेंज करते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज जब एक्सचेंज करते हैं,
जी उसको Sales कहते हैं, एक्सचेंज करने को। ओके जी, आप में से कोई Sales क्या है, क्या होती है Sales?
एक प्रोडक्ट का
किसी प्रोडक्ट का सेल करना, बेचना, उसका।
बेचना, ठीक है जी।
बेचना से।
और कोई साहब?
मैम वैसे तो बड़ा वास्ट टॉपिक है, अगर हम फोर पीस की बात करें वो तो बड़ा बड़ा टेक्निकल हो जाएगा।
जी मैंने एक्चुअली I do understand, मैं सिर्फ ये चाह रही हूँ कि Sales एक्चुअली आपको बता सकूँ कि जी Sales क्या है। ठीक है, बेचना है, आपने पैसे दिए चीज़ ली, या पैसे लेके आपने किसी को सर्विस दे दी, कॉमन सेंस तो यही कहती है, लेकिन इसके पीछे की थोड़ी सी आ, जो है वो बैकग्राउंड जानिए कि एक्चुअल Sales क्या है। बेचना तो ऑफ कोर्स सेलिंग मींस बेचना, लेकिन सेल एक्चुअली ये है कि आप अपने कस्टमर को उसके प्रॉब्लम का सलूशन दें। हम पहले सुनते थे कि जी वो आ, बर्फ़ में जो है वो आप आइसक्रीम बेच दें, फ्रीज़र बेच दें, तो ये Sales है। जिनके बाल नहीं उनको कंघी बेच दें तो ये Sales है, लेकिन एक्चुअली वो Sales नहीं है। अगर मैं, मेरी रिक्वायरमेंट है एक स्मॉल साइज फ्रिज और आप मुझे एक जंबो साइज फ्रिज बेच देते हैं, तो वो सेल तो आपने कर दी, लेकिन वो मेरी ज़रूरत नहीं थी, वो मेरी ज़रूरत नहीं थी। अच्छा, एक और चीज़, आप बेशक इसे नोट ना करें, ये प्रेजेंटेशन मैं सॉफ्ट में आपसे शेयर कर लूँगी। हाँ, आप लिखने की ज़रूरत नहीं है, ध्यान अपना इधर रखिए। तो वो फ्रिज आपने बेच दी, आपको कमीशन मिल गया, और मैं अपनी ज़रूरत से मुतल्लिक नहीं एक चीज़ लेके घर आ गई जो मेरी रिक्वायरमेंट एक्चुअली नहीं थी, तो ये Sales नहीं है। क्यों? क्योंकि मुझे थोड़े दिन बाद ही रिग्रेट शुरू हो जाएगा कि मेरा डिसीजन गलत था, मेरा तो घर ही इतना बड़ा नहीं, इसने स्पेस कवर कर ली, बिजली ज़्यादा खाती है, खाली पड़ी रहती है। तो बेचने वाले ने चीज़ बेच दी, एक दफ़ा की डील भी हो गई, ट्रांजैक्शन भी हो गई, लेकिन मेरा ट्रस्ट उस Sales पर्सन से ख़त्म हो गया, मैं कभी दोबारा उसके पास नहीं जाऊंगी। और एक बात याद रखिए कि जो बिजनेस है उसमें प्रॉफिटेबिलिटी रिपीट ऑर्डर्स से होती है।
इसीलिए बहुत से बिजनेसेस या तमाम कामयाब बिजनेसेस जो हैं वो कस्टमर रिटेंशन पे बात करते हैं, यानी कस्टमर उनका रिटेन्ड रहे। फौजिया बिजनेस कर रही हैं, क्यों फौजिया?
जी बिल्कुल।
रिपीट ऑर्डर्स, क्योंकि आप, यस, क्योंकि जब आप एक दफ़ा ट्रांजैक्शन कर लेते हैं और वो कस्टमर आपसे चला गया, वो सेटिस्फाइड नहीं था, एक तो उसने खुद से आपसे दोबारा डील नहीं की, प्लस उसने और लोगों को भी बताया, ट्रस्ट नहीं रहा उसको, और वो negative word of mouth spread कर रहा है आपके लिए, प्लस वो खुद कभी नहीं आएगा, वो दूसरों को भी मना कर रहा है।
रिपीट ऑर्डर बिल्कुल। ट्रस्ट बिल्ड करना।
लॉयल्टी जो है वो उसमें खो दी।
लॉयल्टी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि लॉयल्टी ट्रस्ट के बाद बिल्ड होना शुरू होती है। तो हर कामयाब बिजनेस जो है वो ये चाहता है कि उसके पास रिपीट ऑर्डर्स आए। रिपीट ऑर्डर्स या रिपीट कस्टमर सिर्फ उस सूरत में आते हैं जब आप उनकी रिक्वायरमेंट को समझते हुए उनको एग्जैक्टली वो चीज़ सेल करें। तो sale is more about service and serving. So पहले तो अपने जहन को यहाँ पे क्लियर कर लें कि sale is to give a service और टू सर्व your customer up to the extent कि वो खुश हो और आपके साथ एक लॉन्ग टर्म बिजनेस रिलेशन में जाए। ठीक हो गया? तो आज के बाद Sales क्या है? Is to helping customer, service देना। ये नहीं कि मैं दस यूनिट बेचा हूं, चाहे उसे चाहिए थे या नहीं चाहिए थे, उसकी रिक्वायरमेंट थी या नहीं थी, मैंने बेच दिया। अच्छा जी, एक छोटा सा क्वेश्चन है आपसे। पिछले कुछ टाइम में आपने किसी ने कोई ब्रांड स्विच किया हो, कोई टूथपेस्ट आप यूज करते थे वो छोड़ के आपने कोई दूसरा यूज, कोई आटा यूज करते थे, कोई घी यूज करते थे एबीसी कंपनी का, वो छोड़ के दूसरा शुरू कर दिया, या कोई क्लोथिंग ब्रांड आपने चेंज किया, सबको ये तजर्बा किसी ना किसी हालत में हुआ होगा, कोई शेयर करना चाहें?
यस।
जी बेटा,
ऑयल पहले महंगे वाला यूज़ करते थे, अब ज़रा स्लो में आ गए।
सस्ते में आ गए हैं, ठीक है, ब्रांड चेंज किया आपने because of price, okay जी। और जी
मैंने अपना टूथपेस्ट चेंज किया है क्वालिटी के रीज़न से,
टूथपेस्ट चेंज किया,
उसका क्वालिटी रिजल्ट की वजह से,
ड्यू टू क्वालिटी।
आपको कैसे पता चला कि जो अब आप यूज कर रहे हैं वो क्वालिटी टूथपेस्ट है?
जो मुझे इरिटेट नहीं कर रहा, जो मुझे कंफर्टेबल फील हो रहा है,
किसने बताया आपको इसके बारे में?
वो मेरे जो मुझे फीलिंग्स, मतलब जिस मकसद के लिए मैं उसको यूज़ कर रहा था पहले, उसने मुझे बजाय फ़ायदा देने के नुकसान दिया।
हम्म हम्म नहीं, जो आपने चेंज किया वो किसी बहन भाई के मशवरे, किसी एड देख के, किसी चीज,
जो मैंने दोबारा जी एज अ कंसल्टेंट मुझे एक डॉक्टर ने रिकमेंड किया।
एक डॉक्टर ने इनको रिकमेंड किया। और कोई साहब?
मैंने भी मैम टूथपेस्ट चेंज किया वो इसलिए कि पहले वाले टूथपेस्ट से काफ़ी बोर हो गया था मैंने कहा दूसरा वाला ट्राई कर।
हमने भी टेस्ट चेंज
उसको जो है
अच्छा, फॉर अ चेंज आपने, ठीक है।
जी।
और जो दूसरा आपने यूज़ करना शुरू किया उसका कोई ऐड देखा आपने या किसी से सुना या या ऐसे ही पड़ा हुआ था आप उठा के ले आए, स्टोर में पड़ा था आप उठा के ले आए?
नहीं वो वो ऐसे ही मतलब देखा उसके हाँ उसके फीचर्स चेक किए वो अच्छे लगे तो उठा उसको लिया।
ठीक हो गया जी। और कोई?
टेस्ट चेंज चेक करने के लिए ना सूफी से डालडा ऑयल।
सूफी पहले यूज़ करते थे, फिर डालडा शुरू कर दिया। और डालडा जो है वो किसने आपको बताया कि इसका टेस्ट बेटर है?
बताया तो किसी ने कहा हाँ ऐड तो देखी हुई है काफ़ी ज़्यादा।
ऐड देखा? हाँ,
बस टेस्ट चेक करने।
नहीं तो आपको ये क्यों नहीं लगा कि मैं हबीब यूज़ करना शुरू कर दूं?
वो नहीं वो क्वालिटी और फीचर सारा कुछ।
किसने आपके दिमाग में ये क्वालिटी और फीचर डाले?
ये जो ये Marketing मतलब
कहीं सुना होगा ना?
एक ये भी
हाँ जी एड्स
जी
इसमें इशू है कि आप ट्राई करते रहते हैं मुख्तलिफ ब्रांड्स, तो आपको उसमें से जो पसंद अच्छा लगता है ज़्यादा वो यूज़ करते हैं।
वगैरह।
ये भी एक है।
जी, बिल्कुल ऐसा ही है। आप ट्राई करते हैं, आप ट्राई कैसे करते हैं? पहले कोई आपको पता चलता है कि इस नाम की चीज़ एग्जिस्ट करती है तो आप करते हैं ना, या आप उसको स्टोर में लगा हुआ देखते हैं, आप किसी डिपार्टमेंटल स्टोर में जाते हैं, आप टूथपेस्ट पड़े हुए देखते हैं, आप कहते हैं यार मैंने ये तो यूज़ कर लिया, अब मैं इसको भी देखूं।
जी स्टोर में लगा हुआ।
ठीक हो गया जी। और कोई साहब इसमें ऐड करना चाहेंगे?
मैडम लास्ट ईयर मैंने ना हायर का एसी परचेज़ किया तो इस सीज़न में उसमें प्रॉब्लम आ गई।
क्या क्या परचेज किया?
हायर का एसी।
अच्छा, हायर कैसी, ठीक है जी।
तो इस सीज़न में वो कम्प्लीटली डेड हो गया।
हम्म हम्म
तो उसे फाइंड आउट करने की कोशिश की, उनको बुलाया तो फाइंड आउट ये हुआ शायद इंस्टॉलेशन में कुछ प्रॉब्लम रह गई है। तो उस वक्त मैंने डिसाइड कर लिया कि आइंदा से हायर का एसी नहीं लेना, इनकी सर्विसेज ठीक नहीं है।
ठीक है, ठीक है। बैड एक्सपीरियंस आपको हुआ और फिर आपने कोई और सोचा कि आप आइंदा कौन सा एसी लेंगे या आप भी रिसर्च करेंगे, ढूंढेंगे?
अभी डाउलन्स का सोचा है लेकिन अभी परचेज नहीं किया।
परचेज नहीं किया, ठीक है। वाई डॉलेंस?
एक्चुअली एक दोस्त ने रिकमेंड किया है।
दोस्त ने रिकमेंड किया, ठीक है जी। अच्छा जी, Sales हमने देख लिया क्या होता है। अब हम बात करें बेसिकली Marketing की, कि Marketing, क्योंकि लोग अक्सर फ़र्क नहीं कर पाते। जब मैं पूछती हूँ कि Sales एंड Marketing क्या होती है, या Marketing Sales में बता रहे होते हैं या Sales Marketing में इंटरचेंजेबली वो वर्ड यूज़ कर रहे होते हैं, तो कॉन्सेप्ट क्लियर होना जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो Marketing बेसिकली जो है it's about <clears throat> changing the beliefs in the mind of customer. Marketing की जितनी एफर्ट होती है वो इसलिए होती है कि कस्टमर का बिलीफ, उसका यकीन चेंज कर सकें। कोई स्टोर में लगा देखता है, मर्चेंडाइजिंग it's a Marketing. जो आपके सामने डिस्प्लेज लगे होते हैं ये Marketing है, जहां प्रोडक्ट फिजिकली डिस्प्ले होता है। कोई एड देखता है और उसको लगता है कि यार ये चीज जो है ना ये अच्छी है। कोई वर्ड ऑफ माउथ सुनता है, word of mouth is a declared form of Marketing.
यानी मैं अगर इनसे कहती हूँ कि आप जो है वो खाड़ी पे चली जाएं, बड़े अच्छे कपड़े हैं, तो मैं एक्चुअली Marketing कर रही हूँ। और ये वो हमारी पहली वाली चीज़ से है कि मैं लॉयल थी, मुझे ट्रस्ट था खाड़ी पे, लॉयल्टी इतनी डेवलप हो गई कि मैं दूसरों को रिकमेंड करने लग गई।
अब सर मैडम ये जो रिव्यूज़ आते हैं, जब कोई चीज़ हम देखते हैं उसके रिव्यूज़ हम पहले देखते हैं कि उसने क्या लिखा है, तो बाज़ रिव्यूज़ अच्छे आ रहे होते हैं, बाज़ नहीं अच्छे आ रहे होते, तो ज़्यादातर जिस
एग्जैक्टली, बिल्कुल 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 ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही। हाँ, ये भी कमाल देखें आप, ये इस digital एज का ही कमाल है कि हमें इतनी मदद मिल जाती है कि before making any buying decision हमारे पास मल्टीपल चॉइसेस हैं कि हम एवेल्युएट कर सकें कि हमारा डिसीजन सही होगा कि नहीं। तो हम Marketing पे बात कर रहे थे कि it's about changing the belief of the customer, कि वो एक ब्रांड को छोड़ के दूसरे पे स्विच हो जाते हैं। यकीन इतना पुख्ता कर दिया जाता है कि मेरे पास जो चीज़ है that is the best, ये ज़रूरी चीज़ है और जिस तरह की चीज़ मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ ये कंपटीशन से नहीं मिल सकती। सो इन दो चीज़ों के ऊपर आपकी Marketing काम करती है। जहाँ बिलीफ चेंज हो जाता है वहाँ आप ब्रांड चेंज कर लेते हैं।
स्विच हो जाते हैं।
समटाइम हमें लग रहा होता है कि डिसीजन हमारा खुद का था, बट ऐसा नहीं होता, हम इन्फ्लुएंस हो रहे होते हैं क्योंकि हम बहुत से डिजिटल कंटेंट देखते हैं, बहुत से एड्स देखते हैं, रास्ते से गुजरते हुए बीसियों चीज़ों के नाम हमारे सामने आते हैं। आम रोज़मर्रा की डिस्कशंस में बहुत ज़्यादा बातें ऐसी होती हैं जो इंटेंशनली उस वक्त किसी डिसीजन या किसी बाइंग डिसीजन के लिए नहीं होती, लेकिन हमें इन्फ्लुएंस कर रही होती। ठीक है जी। तो Sales और Marketing मैंने आपको बता दिया कि क्या है। अब Sales and Marketing basically ये दो ऐसे डिपार्टमेंट हैं जैसे आप कहें कि स्कर्ट एंड ब्लाउज। इन दोनों डिपार्टमेंट का अलहदा अलहदा काम करना नामुमकिन है। अगर कहीं करते हैं तो फायदा नहीं होता।
मैम इसमें सबसे पहले Sales नहीं आती, हमारी Marketing आती है। हम Marketing करेंगे तो Sales होगी।
इन्होंने बिल्कुल ठीक कहा, Sales को सपोर्ट करने के लिए Marketing होती है। आप कभी Sales नहीं कर सकते अगर आपको Marketing की सपोर्ट नहीं है। मैं बिजनेस कंसल्टेंसीज करती हूँ तो वहाँ अक्सर लोग मुझे कहते हैं जी नहीं हमारे तो जी काम चल रहा है, सेलें तो बड़ी अच्छी हो रही हैं, हमें ज़रूरत नहीं Marketing की।
डेफिनेटली उन्होंने पहले Marketing की होगी तो सेल अच्छी हो रही होगी ना।
नहीं, उसमें एक मैं आपको करेक्ट कर दूं, नहीं उसमें एक्चुअली कई लोगों को तो पता ही नहीं कि ये ये चीज़ भी फॉर्म ऑफ Marketing है।
वर्ड ऑफ माउथ जो है।
जैसे आपके प्रिंटेबल्स हैं, जो आपके ब्रोशर्स हैं, that is a tool for Marketing, customer को इन्फॉर्म कर रहे हैं, केबल पे ऐड चलाया है। इसके अलावा आप फूड टेस्टिंग करा रहे हैं या आप टेस्ट Marketing कर रहे हैं, टेस्ट कस्टमर का ओपिनियन चेक करने की कोशिश कर रहे हैं, फीडबैक ले रहे हैं, this is also Marketing.
सोशल मीडिया पे चले जाएं आप, वहाँ पे आप जो एक्टिविटी करें that is also marketing, अगर आप प्रॉपरली कर रहे हैं। तो बहुत से लोगों को तो ये नहीं पता होता कि एक्चुअली हम Marketing कर रहे हैं, वो ये समझते हैं कि नहीं हम Marketing नहीं कर रहे, हमें वैसे रिजल्ट आ रहा है। और दूसरी बड़ी बात ये होती है कि रिजल्ट आ रहा है, कुछ अरसा तक आता रहेगा, बट the moment आपका कंपटीशन एंटर होगा आपके साथ, तो उस दिन आपका डिक्लाइन शुरू हो जाएगा, क्योंकि हो सकता है आपका कंपटीशन एक proper Marketing strategy के साथ आए। तो Marketing बहुत ज़रूरी है। इस तरह अगर Sales को सपोर्ट नहीं करना तो Marketing का कोई जवाब नहीं है। आप ये कहें कि फलां कंपनी की Marketing बहुत अच्छी थी, सेलें नहीं हो रही, तो ऐसी Marketing की कोई ज़रूरत नहीं है। That means कि Marketing अपना काम पूरा नहीं करा। तो इसमें बॉटम लाइन ये है कि ये दोनों डिपार्टमेंट जो हैं बहुत अच्छी तरह से इंटीग्रेटेड होने चाहिए, इनकी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा कोलैबोरेटिव होनी चाहिए, आइसोलेशन नहीं है कि Marketing कुछ कर रहा है, Sales कुछ कर रहा है। ठीक है जी। अच्छा, ये तो था कुछ Sales and Marketing की मैंने आपको बेसिक्स बता दिए। I hope आपका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा और ये कितने ज़रूरी हैं एक दूसरे के लिए मैंने आपको ये भी एक्सप्लेन कर दिया। अब हम टॉपिक की तरफ आते हैं कि जी digital age में Sales and Marketing क्या है। अच्छा जी, अब पहले तो digital age जो है वो जिसमें हम सब अभी सरवाइव कर रहे हैं और हमारी ज़िंदगियां भी चेंज हो गई हैं, है कि नहीं? हर वक्त हमें इंटरनेट का कनेक्शन चाहिए, स्मार्टफोन थोड़ी देर बजे ना तो हमें उलझन शुरू हो जाती है कि मैसेज की नोटिफिकेशन नहीं आई।
देखें कुछ आया भी है कि नहीं।
हमसाई से पूछना हो कि खाने में क्या पकाया तो हम फौरन व्हाट्सएप करते हैं, करते हैं? झटपट जाके देखा कि फेसबुक सेल कौन सी लगी है, उस ब्रांड पे मैं पहुंच जाऊं, है कि नहीं?
इवन के मैम क्लासेस में भी यही चल रहा है। टीचर्स पढ़ा रहे होते हैं, बच्चे पीछे फेसबुक खोल के बैठे होते।
खोल के बैठे होते हैं। और जो ऑनलाइन स्टडी के नाम पे बच्चों ने माँ बाप को धोखे दिए हैं कोविड के दिनों में, I am sure सब पेरेंट्स को याद होगा कि विंडो खुली होती थी और नीचे यूट्यूब चल रहा होता था। एनीवे, ये तो लाइट नोट पे हम बात कर रहे हैं। तो बेसिकली हम सबकी ज़िंदगियां चेंज हो गई हैं, इसी तरह से बिजनेसेस चेंज हो गए हैं। जो डिजिटल रेवोल्यूशन आई है, जो बहुत ज़्यादा इंटरनेट की एक्सेस आसान हो गई है, हर बंदे के पास इंटरनेट है। यहाँ बैठे हैं तो वाईफाई है, बाहर निकले हैं तो मोबाइल डाटा ऑन कर लिया, आगे रेस्टोरेंट में गए हैं तो उसका वाईफाई यूज़ करना शुरू कर दिया, ऐसा ही है। हाईवे पे जा रहे हैं तो डेवू का वाईफाई यूज़ कर रहे हैं, अपना मोबाइल डाटा यूज़ कर रहे हैं, तो वो सीमलेस कनेक्टिविटी जो है वो चल रही है बेसिकली, और हमें उसकी आदत हो गई है। लाइकवाइज जो ट्रांसफॉर्मेशन बिजनेसेस में हुई हैं वो भी इसी वजह से हुई हैं कि excess use of internet and smartphone की वजह से जो है वो डिजिटल रेवोल्यूशन की वजह से बिजनेसेस के तरीके भी बदल गए हैं।
ट्रांसफॉर्म हो गए हैं, पुराने तरीके ऑब्सोलीट हो गए हैं या चल रहे हैं, लेकिन उनके साथ साथ नए तरीके भी आ गए हैं, जिसमें अभी इन्होंने ई कॉमर्स का किसी साहब ने जिक्र किया कोई ई कॉमर्स करते हैं, प्लस डिजिटल Marketing है, सोशल सेलिंग है, ये सारी चीज़ें उसके अंदर शामिल हो गई। तो बिजनेसेस जब चेंज हुए तो बिजनेस बेसिकली, जैसा मैंने आपको बताया कि Sales and Marketing एक की फंक्शन है किसी भी बिजनेस के लिए। क्यों?
क्योंकि इसके बगैर गुजारा नहीं है।
ऑडियंस to generate a revenue वैसे
बिजनेस ग्रोथ के लिए।
बिजनेस ग्रोथ के लिए।
जो
बिजनेस को
बिजनेस नहीं चल सकता ना। Actually these two are customer facing department, customer centric department, इसलिए ये इतने अहम है क्योंकि ये आपके कस्टमर से डील कर रहे हैं। इनकी तमाम एक्टिविटीज कस्टमर के इर्द गिर्द हैं, और कस्टमर नहीं होगा तो क्या होगा?
लॉस है।
सेल नहीं होगी, सेल नहीं होगी, Marketing नहीं होगी।
बिजनेस नहीं है।
बिजनेस ही नहीं होगा। कोई बिजनेस है जो कि मेरा कोई कस्टमर नहीं, मैं बिजनेस हूं? नहीं, हो नहीं सकता। ठीक है, तो एक सक्सेसफुल बिजनेस जो है उसके लिए एक steady stream of paying customer जरूरी, और उसे कि कौन इंश्योर करता है? Sales and Marketing department. तो Sales and Marketing चूंकि कस्टमर को फेस करता है, डिजिटल आपकी जो डिजिटलाइजेशन है या डिजिटल रेवोल्यूशन है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, उसमें दो चीज़ें मेन है, technological advancement and secondly customer का कॉम्प्लेक्स बिहेवियर। ये दो चीज़ें, जिस कंपनी ने इन दो चीज़ों के ऊपर काम कर लिया उसकी सक्सेस को कोई नहीं रोक सकता। लेकिन ये it's not as easy as I am saying. तो Sales and Marketing के लोगों के ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी आ गई क्योंकि उन्होंने इस वाले कॉम्प्लेक्स कस्टमर को डील करना है। आगे जाके पढ़ेंगे कि ये कॉम्प्लेक्स क्यों इतना हो गया है। तो बेसिकली आपका जो Sales and Marketing function है उसको बहुत ज़्यादा इवॉल्व होने की ज़रूरत है। पुराने तरीके Sales के, Marketing के, it's no more effective. किसी ज़माने में सेल करने के लिए आप फ्रंट फेसिंग कस्टमर के साथ बैठ के बात करते थे, जाके मीटिंग करते थे, पहले अपॉइंटमेंट लेते थे, फिर मीटिंग करते थे।
जाके मीटिंग करनी पड़ती,
अब आप वीडियो कॉल कर लेते हैं,
थ्रू मोबाइल हो जाता है, थ्रू।
व्हाट्सएप कर लेते हैं, उसको जूम से बात कर लेते हैं। प्लस ये कि आपने कोई प्रपोजल्स भेजने हैं तो आप ईमेल कर देते हैं, व्हाट्सएप कर देते हैं कि तस्वीर दिखानी है। फिर सबसे बड़ी बात आपके पास अगर अपनी वेबसाइट है तो बेसिकली जो आपका कमर्शियल या Sales and Marketing का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा इवॉल्व हुआ है इस डिजिटल रेवोल्यूशन की वजह से। अच्छा, इसमें बिजनेसेस के पास इस डिजिटल रेवोल्यूशन की वजह से बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आई हैं। वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं कि बिजनेसेस के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ आई हैं। <clears throat> डिजिटल चैनल्स इंट्रोड्यूस हुए। आजकल कोई सोच सकता है कि उसका कोई बिजनेस और उसकी वेबसाइट ना हो?
नहीं।
अगर ऐसा होता है तो हम, हमें लगता है कि ये कोई बैकवर्ड है, ये कंपनी अपडेटेड नहीं है अगर इसकी वेबसाइट नहीं है। ऐसा ही है,
स्कैम स्कैम लगती है।
ऑथेंटिक नहीं लगती, काबिल भरोसा नहीं लगती। और सेल में पहला चीज क्या हमने बताई? Trust. You have to win the trust of the customer. तो वेबसाइट ने आपको, यानी डिजिटलाइजेशन की वजह से वेबसाइट आपके लिए एक चैनल बन गया, एक पहचान बन गई आपके बिजनेस के लिए, आपकी ऑथेंटिसिटी क्रिएट करने के लिए, आपको credible and trustworthy show करने के लिए। तो ये चैनल्स जो हैं, इसके अलावा आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जिनको बहुत अच्छी तरह से यूज़ कर रहे हैं छोटे बिजनेस वाले, दरमियाने बिजनेस वाले। आजकल कोई बंदा कहे जी मेरा फेसबुक का पेज नहीं, तो हमें लगता है कि बड़ा एम सा है, कोई बैकवर्ड है।
डाउन
ऐसा ही है
इवन कहीं आप यूएस एड के लिए या जर्मन एड के लिए अप्लाई करते हैं, वो कहते हैं अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक दें, आपकी डिजिटल प्रोफाइल है।
जी, बिल्कुल ऐसा ही है। यस, इवन आप वैसे कहीं अप्लाई करते हैं तो आपका लिंक्डइन का अगर प्रोफाइल नहीं है, आपने सीवी में जो मर्जी डाल के भेजा हुआ है,
एग्जैक्टली
प्रोफेशनली नहीं हो।
तो वो आपको नहीं, वो कंसिडर नहीं करेंगे। They look at your profile जो आपने लिंक्डइन पे बनाया हुआ है। वजह क्या है?
वो एक डिजिटल चैनल है जिस पे ट्रस्ट करते हैं।
जी, क्रेडिबिलिटी भी है।
ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए
लेटेस्ट टूल यूज़ कर रहे हैं और अपडेटेड।
पहली बात कि आप अपडेटेड हैं, टेक्नोलॉजी से फेमिलियर हैं। दूसरी बात ये कि लिंक्डइन का प्रोफाइल एक दिन में नहीं बन सकता,
बिल्कुल।
उसके ऊपर एक्टिविटीज आपकी over a period of time show हो रही हैं।
टाइम तो
जबकि सीवी में आप कंप्यूटर पे बैठे और कुछ भी डाल दिया कि जी मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं फलान हूँ, है कि नहीं, तो वो सीवीज उतने क्रेडिबल नहीं रहे। इसलिए वो आपसे आपके फेसबुक का लिंक मांगते हैं या आपके लिंक्डइन का लिंक मांगते हैं ताकि वो ये देख सकें कि ये जो क्लेम कर रहा है या कर रही है वो सही भी है कि नहीं। तो लाइक वाइज अभी हम किसी ब्रांड का सुनते हैं तो हम फौरन टाइप करते हैं इसका फेसबुक का पेज है कि नहीं, हालांकि दो तीन उस नाम के खुल जाते हैं, अगेन बंदा कंफ्यूज हो जाता है इसमें से कौन सा इनका सही वाला है कौन सा गलत वाला है। उसके बाद फिर आप जाके देखते हैं कि इसके फॉलोअर कितने हैं, देखते हैं अगर दस बारह पंद्रह डेढ़ सौ दो सौ तो आप कहते हैं ये तो ऐसे को माठा सा लग रहा है, ऐसे ही है।
यस।
तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटी आ गई कि आप अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस क्रिएट करें ताकि आपको यकीन दहानियां कम से कम करानी पड़े। ऑनलाइन जाके अगला आपकी रेपुटेशन, आपके पेज को, आपके प्रोडक्ट को देखे। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन आप सब जानते हैं, बेसिकली आपकी वेबसाइट सर्च रिजल्ट्स में ऊपर से ऊपर आए, उसके लिए सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन यूज़ की जाती है। This is also a digital channel and opportunity for the business to grow. Content marketing का इस्तेमाल किया जा रहा है। Who is familiar with content word? Content क्या होता है?
लेकिन मैम इसमें जो भी कंटेंट और लिखा जा रहा है मैम वो थोड़ा सा कॉपी राइटिंग की सेंस में आता है या कॉपी की सेंस में आता है। मैम इसके मतलब भी आप थोड़ा सा हमें बताएंगे कि
अच्छा, पहले मेरा क्वेश्चन के कंटेंट क्या है?
मैम वही जो हम देखते हैं जो भी रिटन कंटेंट होता है जो मैसेज को क्लियर करके
रिटन चीज़ जो भी
वन बाय वन जी। रिटर्न जो लिखा होता है, ओके जी,
यस मैम जो मैसेज को क्लियर करके बताता है।
किसी कोई भी रिटन चीज़ किसी भी चीज़ के बारे में डिस्क्राइब कर।
रिटर्न चीज, ओके जी। कंटेंट
कोई पिक्चर पिक्चर भी हो सकती है किसी की, वीडियो
क्या होता है? कंटेंट,
पिक्चर वीडियो
भी हो सकती है।
तालियां बजाएं इनके लिए, क्लैपिंग करें इनके लिए। इतनी मरी हुई ताली, लोगों को अप्रिशिएट करना सीखें, ये बड़ा ज़रूरी है। अच्छा जी, बिल्कुल सही उन्होंने कहा कि कंटेंट कैन बी एनीथिंग। तस्वीर भी हो सकती है, वो कोई आर्टिकल हो सकता है, वो कोई पैराग्राफ हो सकता है जिसे आप कॉपी राइटिंग कह रही हैं, कोई ब्लॉग हो सकता है। Anything and everything which is actually explaining about your business is your content. Video most effective content जो है, जो कस्टमर्स में हाईली इंगेजिंग है, वीडियोस हैं। अगर आपने अपने बिजनेस की कोई वीडियो बना दी है और आपने अपलोड किया हुआ है, that is your content. Email marketing, emails को प्रीवियसली ऑफिशियल कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता था या हम अपने अ, दोस्तों से, अपने रिलेटिव से टू स्टे इन कॉन्टैक्ट, लेकिन अब ये एक प्रॉपर चैनल है जिस पे आप अपने प्रपोजल्स भेज सकते हैं, जिसके थ्रू आप रिमाइंडर्स भेज सकते हैं कस्टमर्स को, जिसके थ्रू आप अपनी डील्स, प्रमोशंस, अपने डिस्काउंट्स, इवन अपने बारे में जो भी आप चाहते हैं आप ईमेल के थ्रू इसको अपने बिजनेस पर्पसेस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, डिजिटल चैनल्स के साथ एक और चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग इस डिजिटल एज में हुई, एंड that is personalisation. अच्छा जी, पर्सनलाइजेशन का मतलब है कि कंपनीज को एक अपॉर्चुनिटी नजर आई कि वो बड़े इंडिविजुअल लेवल के ऊपर जाके भी लोगों की ज़रूरियात को समझ सकते हैं और पूरा कर सकते हैं।
Target audience.
और ये कैसे मुमकिन हुआ? ये मुमकिन हुआ डाटा की बेस पे, क्योंकि आपको डिजिटल एज ने जो सबसे बड़ा गिफ्ट दिया ना, वो डाटा दिया है, जो प्रीवियसली नहीं होता था। डाटा है आपके पास, आपको सब पता है आपको कौन लोग कांटेक्ट कर रहे हैं। अगर आप थोड़ी मेहनत कर लें तो आपको ये भी पता चल जाता है ये किस सोर्स से आ रहे हैं, कितने फॉलोअर मेरे जो हैं वो मेरे फ्रेंड लिस्ट में से हैं, कितने दूसरे हैं। ये सारी जो आपको एक ट्रैकिंग है वो डिजिटल एज में पॉसिबल है, जो प्रीवियसली पॉसिबल नहीं थी। तो जो डाटा आया, तो डाटा में आपके पास फीडबैक्स आए, कमेंट्स आए, रिव्यूज आए, रेटिंग्स आई, उसकी बेस पे आपने आइडेंटिफाई करना शुरू कर दिया कि अच्छा मेरे फलां कस्टमर या ग्रुप ऑफ कस्टमर की ये स्पेसिफिक नीड है, और आपने उस नीड को पूरा करने की कोशिश की। इसकी एक बड़ी अच्छी मिसाल है, अगर आप में से किसी का इत्तेफाक हुआ हो, माई जोंग के नाम से एक एप्लीकेशन है जोंग की, यूज किया है आपने उसको? उसमें आप अपनी मर्जी का पैकेज बना लेते हैं। <clears throat> आप जाते और उस एप्लीकेशन के अंदर आप आ, अपना वो टेन्योर सिलेक्ट करते हैं, पैसे 500 700 जितने का बैलेंस, और उसमें आप अपनी चॉइस होती है कि आपको ऑफ नेट मिनट कितने चाहिए, आपको ऑन नेट मिनट कितने चाहिए, फ्लैट डाटा कितना चाहिए, सोशल मीडिया के लिए डाटा कितना चाहिए, आप अपनी मर्जी का बंडल क्रिएट करते हैं। पहले क्या होता था, एक स्टैंडर्ड पैकेज आ जाता था, इसमें इतने जीबी हैं, अभी भी आते हैं वो स्टैंडर्ड पैकेजेस भी हैं, but there is an option कि आप अपनी मर्जी का पैकेज बना। अगर मुझे एसएमएस नहीं चाहिए मैं एसएमएस नहीं डालूंगी, मैं उसकी जगह डाटा डाल लूंगी।
कस्टमाइज कर सकते।
कस्टमाइज कर दिया उस कस्टमर ने, और उसको एक फ्रीडम जो फील हुआ कि यार मैं यहाँ पे पाँच सौ रुपए के बैलेंस में अपनी मर्जी का पैकेज बना सकता हूँ। ये कैसे मुमकिन हुआ? क्योंकि जोंग ने एक्सटेंसिव किस्म की रिसर्च की होगी कि मेरे लोग क्या चाहते हैं, मेरे कस्टमर क्या चाहते हैं, और उसने उस नीड को केटर कर लिया। तो पर्सनलाइजेशन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप डिफरेंट टूल्स यूज कर रहे हैं। कोई बंदा आपकी वेबसाइट को मोबाइल से एक्सेस कर रहा है तो कोई आपकी वेबसाइट को लैपटॉप से एक्सेस कर रहा है, तो वहां पे आपको दोनों का ख्याल रखना है। मैंने एक दफ़ा लैपटॉप से किया, एक दफ़ा मैंने मोबाइल से किया, तो आपकी वो रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स होती हैं जो लेआउट चेंज करती हैं जैसे ही आप अपना जो है डिवाइस चेंज करते हैं। तो कस्टम, कस्टमाइज एक्सपीरियंस मिला कस्टमर को, ठीक है जी। उसके अलावा कस्टमर कहाँ पे पाया जाता है? अगर मेरा कोई बिजनेस है तो मेरा टारगेटेड कस्टमर कहाँ है? फेसबुक पे ज़्यादा है, लिंक्डइन पे ज़्यादा है, टिकटॉक ज़्यादा यूज़ करता है, मुझे ये पता है। अब मैं अपनी कैंपेन्स जो हैं Marketing की वो मैं उन प्लेटफॉर्म्स पे चलाऊंगी और उसको उसकी मर्जी के प्रोडक्ट या सर्विस दूंगी। तो personalization is an important feature of digital age. यहाँ तक कोई क्वेश्चन किसी का? अच्छा जी, सी आर एम्स, ये टर्म तो काफ़ी फेमिलियर है, आपने I am sure सुना भी हो, सुना हुआ है? सही से बताना है, नहीं सुना तो मैं बता देती हूँ।
सुना।
ठीक है जी, ये बेसिकली सॉफ्टवेयर्स हैं जिनको <clears throat> कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर्स बोला जाता है। इनके डिफरेंट नाम हैं, हबस्पॉट है, जोहो है, इसके अलावा और बेशुमार आप कभी सर्च करने लगे तो आपको सॉफ्टवेयर्स नज़र आएंगे जो बेसिकली कस्टमर्स का एक सेंट्रलाइज डाटा इकट्ठा करने के लिए यूज़ होते हैं। याद है ना शुरू में कस्टमर का चेंजिंग बिहेवियर, तो जो चेंजिंग बिहेवियर है उसके अकॉर्डिंगली आपने टेक्नोलॉजी इन प्लेस की है ताकि आप उसके बिहेवियर के अकॉर्डिंगली उसको मैनेज कर सकें, बेटर मैनेज कर सकें। तो सी आर एम्स में क्या होता है जी, सी आर एम्स इंटीग्रेटेड होते हैं आपकी वेबसाइट्स के साथ। इसके अलावा हर कंपनी की अपनी रिक्वायरमेंट होती है, कुछ लोग मैनुअल डाटा भी डालते हैं और आपके पास एक, एक जगह आ जाती है वर्चुअल प्लेस जहाँ पे आपके कस्टमर से रिलेटेड तमाम इंफॉर्मेशन है। अब जिस दिन कस्टमर ने आपके साथ ताल्लुक शुरू किया, आपको कॉल की या आपको ईमेल किया या आपको फ़ोन किया या आपको व्हाट्सएप भेजा, तो उस सी आर एम में वो इंटरेक्शन रिकॉर्ड हो जाएगी। फौरी तौर पे आपके सेल के बंदे ने उसको रिस्पॉन्स किया, उसकी क्वेरी का जवाब दिया, ये भी रिकॉर्ड हो गया। तो इस तरह से वो जो कस्टमर अनअटेंडेड नहीं रहता, आपको आसानी हो जाती है, आपके Sales के लोगों को आसानी हो जाती है कि वो उस कस्टमर को टाइमली रिस्पॉन्ड कर सकें, क्योंकि सेल एक दफ़ा में तो क्लोज नहीं होती ना। नॉर्मली सेल साइकिल या सेल प्रोसेस ऐसा होता है कि एक दो बार आपको बैक एंड फोर्थ होना पड़ता है, कस्टमर से इंटरेक्ट करना पड़ता है। तो प्रीवियसली क्या होता था, लोग प्रॉपर डाटा मेंटेन नहीं कर पाते थे। कस्टमर ने कॉल किया, जवाब दे दिया, उसके बाद भूल गए, फॉलो अप कॉल नहीं की। तो यहाँ पे वो मसले हल हो जाएंगे। यहाँ आपको खुद ही रिमाइंडर आना शुरू हो जाएगा कि जी तीन दिन हो गए, इस कस्टमर से आप फॉलो अप करें। अब जो अच्छी तरह आपका कस्टमर मैनेज होने लग गया तो नेचुरली क्या हुआ, आपका रिलेशनशिप उससे अच्छा होने लग गया। रिलेशनशिप अच्छा हुआ तो ट्रस्ट बिल्ड हुआ, ट्रस्ट बिल्ड हुआ तो लॉयल्टी आ गई, और वो कस्टमर आपके साथ जो है वो लॉन्ग टर्म बिजनेस रिलेशनशिप में चला गया। तो ये टेक्नोलॉजी की ब्लेसिंग है जो सी आर। मुझे याद आ रहा था, मैंने जब पढ़ाई से फारिग हुई तो एक वाटर फिल्टर कंपनी में मैंने इंटर्नशिप की।
उस कंपनी का नाम था सो सेव वाटर फिल्टर। अगर आप लोगों को याद हो तो पहले घरों में ना वो बिल्कुल जो टैप होता था उसके ऊपर वो बड़ा सा एक वाटर फिल्टर लगा जाते थे जिसमें तीन वो कार्ट्रिजेस होती थी और वो वहाँ से फिल्टर होके तो पानी आता था। तो वो उन्होंने मुझे पहली असाइनमेंट ये दी कि जी हमारे ये कार्ट्रिजेस जो है ना छः हफ्ते के बाद बदलना होता है, लेकिन चूंकि यहाँ ना सेल वालों के पास कोई डाटा है और जो कुछ है वो फाइलों में पेपरों के ऊपर लगा हुआ है, तो कोई ऑटोमेशन तो थी नहीं, तो सेल वाले लोग बेचारे नई Sales करने में लगे रहते थे, उनके पास टाइम ही नहीं था कि वो जाएं और जाके देख के आएँ कि भाई अब किसको जो है वो हमारी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है। तो मैंने क्या किया, मुझे एक्सेल नई नई आई थी उस वक्त, मैंने एक्सेल में वो डाटा डालना शुरू कर दिया और उसके बाद खुद ही से कोई मैनुअली उसको करती थी और मुझे पता चल गया कि इन इन वाटर फिल्टर्स को छः हफ्ते हो गए हैं और अगर इनके कस्टमर्स को कॉल करके उनको कार्ट्रिज रिप्लेसमेंट के लिए कहा जाए तो वो मान जाएंगे। तो मैंने ये एफर्ट की और उसके नतीजे में उनकी कार्ट्रिज की सेल जो है वो उस महीने थोड़ी सी बढ़ गई। उन्होंने जनाब मुझे प्रमोट कर दिया। <laughs> तो मुझे मेरी पहली जो प्रमोशन थी वो बेसिकली इंटर्नशिप के लिए मैं गई थी, but they offered me a job. तो अब मैं सोचती हूँ कि कितना मुश्किल था, क्योंकि मुझे याद है कि मैं उनके बड़े बड़े फोल्डर्स खोलती थी और उसमें से देखती थी, काम करने का शौक बड़ा होता था तो अंधाधुंध लगे रहना सारा दिन, वहाँ से फिर मैनुअल डाटा उठाती थी और उसको रिकॉर्ड करती थी। तो these things are blessings. अब वो काम जो सालों में होना है, महीनों में होना है, वो हफ्तों में हो रहा है, घंटों में हो रहा है, प्रोवाइडेड आपको पता हो कि आपने टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किस तरह करना है। सो, जो भी लोग आपके Sales से या Marketing आप ऑडियंस में बैठे हुए हैं, try to learn about C R Ms. Free trial पे C R Ms online available हैं, वो आप यूज़ करके देखें और देखें कि वो आपको क्या-क्या फीचर्स आते हैं और आप अपनी Sales की एफिशिएंसी को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग, जैसा कि हमने बात की कि डाटा का हसूल बहुत आसान हो गया है in case of digital age, और यहाँ पे हमें जिस तरह का भी चाहें डाटा हमें अवेलेबल है। पहले डिसीजन मेकिंग होती थी hit and trial, past experience, senior के मशवरे पे, लेकिन अब आपके सामने खुला डाटा पड़ा हुआ है, आपको पता चल रहा है कि आपका कस्टमर जो है वो कितना फ्रीक्वेंटली बाय कर रहा है, उसका ऑर्डर साइज क्या है और उसके बिहेवियर की और एट्रीब्यूट्स क्या हैं, आपकी जो वेबसाइट है उस पर कितनी ट्रैफिक आ रही है, कहाँ से आ रही है, ऑर्गेनिक आ रही है, पेड आ रही है, कन्वर्जन रेट क्या है, कितने लोग आपकी वेबसाइट पे आए और आने के बाद उन्होंने
Shopping.
Yes, this is conversion. तो ये चीजें जो है ये इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग के लिए बहुत अहम है कि अच्छा जी वेबसाइट बना ली, उस पर कोई सेल भी हो रही है कि नहीं, या कोई कैंपेन आपने रन की है और आपको पता ही नहीं उसके नताइज क्या निकल रहे हैं, वो रिजल्ट्स हैं भी जो आप चाहते थे या नहीं है, उसकी बेस पे आपको डिसीजन मेकिंग आसान हो गई। तो ये की मैट्रिक्स जो है ये यूज करके और डाटा को आप एनालाइज इस तरह से करें कि आपको पता चल सके कि मैंने जो फैसला लेना है वो ठीक है कि गलत है। क्योंकि Marketing में you all know कि बजट्स इन्वॉल्व होते हैं, आपने वो बजट स्पेंड करने हैं, तो जितना अच्छा बड़ा रैशनेल होगा आपके पास, आपको पता होगा कि आपका डिसीजन जो है वो किस चीज़ की बेस पे बना है, उतना ही प्रॉपर डिसीजन आप ले सकते हैं।
लेकिन मैम आजकल एक ये भी प्रॉब्लम देखा जा रहा है कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, तालीम का निज़ाम है, वो एज it is वही का वही है जैसे वो शुरू हुआ था, उसने अपने आप को अपडेट किया।
ये भी कमाल देखिए आपके, ये सिर्फ पाकिस्तान में हो रहा है। मैं हैरान थी कि जो मैंने मैट्रिक में मैंने पढ़ा था वही आज भी पढ़ाया जा रहा है। एनीवेज ये एक बड़ी दुखी बात है, बट जो इस इसकी खूबी है ना, जो ये पढ़ना है, देखिए मैंने सारी डिजिटल Marketing खुद पढ़ी है।
हाँ जी।
मैंने आपको बताया कि मैंने जितना अपना कैरियर गुजारा है वो सारा ट्रेडिशनल Marketing था। 2019 में I left my employment और 2020 में कोविड आ गया, तो काम शाम तो बंद हो गए सारे, और एकदम online education, online buying, selling, ये वो फलां ढिमकां सब शुरू हो गए। तो मुझे भी समझ आ गई कि मैंने अगर अपने आप को मार्केटियर कहलवाते रहना है तो I have to change, I have to adopt this digital Marketing. तो फिर मैंने डिजिटल Marketing सीखी, सोशल मीडिया Marketing सीखी, और आज कोई मार्केटियर खुद को मार्केटियर नहीं कह सकता अगर उसको डिजिटल Marketing का पता नहीं है।
और बदकिस्मती से मैम सारी ट्रेडिशनल पढ़ाई जा रही है, डिजिटल की तरफ कोई आ ही नहीं रहा है। इवन कि मैं खुद पंजाब यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ, हेले कॉलेज का स्टूडेंट हूँ, लेकिन जहाँ तक मुझे नहीं लगता है कि वो हमें डिजिटल की तरफ लेकर जाएंगे।
आप एकेडमिक्स की बात करें, एकेडमिक्स में तो अभी भी नहीं ऐड हुआ।
एकेडमिक्स में।
मेरी पिछले दिनों एक यूनिवर्सिटी में बात हो रही थी और मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा जी नहीं, डिजिटल Marketing अभी तक हमारे कुरिकुलम का हिस्सा ही नहीं है। तो ये एक अफसोसनाक बात है, लेकिन आप इससे अपॉर्चुनिटी तो कम नहीं हो रही। बीसियों कोर्स पढ़े हुए हैं ऑनलाइन यूट्यूब पे, आप सीखें करें। मैं आपको बता रही हूँ, मैंने खुद ऐसे ही किया है। तो अगर एकेडमिक्स में नहीं आ रहा तो आप खुद से तो कर ही सकते हैं।
Yes ma'am.
अगर आप खुद समझते हैं कि ये चेंज मेरे लिए ज़रूरी है, इस चेंज को मुझे अडॉप्ट करना है। यहाँ ऐसे लोग भी हैं जो, जो सिर्फ इसी ये सुन सुना के ही यहाँ आके बैठे हैं और आज वो कुछ ना कुछ लेके जाएंगे यहाँ से।
तो इसी तरह से आपकी सेल्फ डेवलपमेंट से तो कोई नहीं रोक रहा। जाएं ऑनलाइन देखें, फ्री कोर्सेज भी हैं, पेड भी हैं, करें, ठीक है। हाँ, करिकुलम को छोड़ दें।
सेशन में मैंने स्विच किया है, मैंने लेना था सर सामा तैयब का, वेडनेसडे को उनका आ रहा था, बिल्कुल एक दिन बाद देखा तो आपका आ रहा था, तो इस तरह मैंने सेशन स्विच किया और मैंने ये चूज़ किया क्योंकि मैं कुछ करना चाहती हूँ, बहुत सारे आइडियाज़ हैं, लेकिन अब कैसे मार्केट में इसको लाना है ये चीज़ सीखने के लिए।
जी, हम क्या पढ़ते थे वुमेन रिसोर्स एंड इंक्यूबेशन में कि आपके आइडियाज़ जो हैं वो सेलेबल होने चाहिए, और वो सेलेबल कब होंगे? जब वो किसी ना किसी रैशनेल पे डेवलप हुए होंगे, उनकी कोई ना कोई रीज़न होगी, कोई गैप होगा, कोई कमी होगी जिसको आप आइडेंटिफाई करके उस उस आइडिया को उससे पुर करने की कोशिश करते हैं। खैर, ये हमारे टॉपिक से <laughs> थोड़ी सी बात हट गई है। एनीवेज, अच्छा जी, हम बात कर रहे थे कि डाटा की मदद से डिसीजन मेकिंग भी आसान हो गई है। Use of artificial intelligence and automation.
Now
Artificial intelligence, अब देखिए कितना स्पीडीली जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारी ज़िंदगियों में है कि हमें कुछ जगहों पे पता ही नहीं है। बहुत से लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से they are getting benefit, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। गूगल की सर्च बार में जब आप कुछ, तो वो प्रिडिक्टिव टेक्स्ट टेक्स्ट जो आता है that is artificial intelligence. बहुत से लोगों को नहीं पता। ये जो गूगल मैप्स आप यूज़ करते हैं, this is artificial intelligence. This is the weakest form of artificial intelligence, but it is artificial intelligence. ठीक है जी, गूगल सर्च में आप कुछ टाइप करते हैं तो प्रिडिक्टिव टेक्स्ट देना शुरू कर देता है ना, रिकमेंडेड टेक्स्ट या
Google search भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आपने एक बार जो आप एक बार जो सर्च कर लिए किसी भी ऐप में, वो उधर रिकॉर्ड हो जाता है, तो आपको उसी से रिलेटेड वो दोबारा
यस यस एग्जैक्टली एग्जैक्टली। हाँ, फेसबुक पे भी इसी तरह से होता है कि आप अगर कोई चीज़, कपड़े देख रही हैं खवातीन, तो फिर धड़ाधड़ कपड़ों को ही आ ही जाएगा, आ ही जाएगा, आ ही जाएगा। तो अच्छा जी, तो इसने किस तरह, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने किस तरह हेल्प किया Sales एंड Marketing के फंक्शन को? आप अक्सर वेबसाइट्स पे जाते हैं तो वहाँ चैट बोट्स होते हैं
व्हाट्सएप पे भी होता है इस तरह।
जो आपको रिप्लाई करते हैं। व्हाट्सएप भी दिया होता है, लेकिन चैट बोट्स भी हैं बहुत सी वेबसाइट्स के साथ ना, तो वहाँ पे आपकी कोई क्वेरी है, कोई शिकायत है, तो वो ऑटोमेटिकली रिप्लाई करना शुरू कर देता है। तो हम समझते हैं बंदा कर रहा है, एक्चुअली वो चैट बोट्स होते हैं जो आपके साथ बात कर रहे होते हैं। इसके अलावा जो वेरियस एल्गोरिदम्स हैं, एल्गोरिदम से I am sure आप सब फेमिलियर होंगे, वेरियस एल्गोरिदम जो यूट्यूब यूज़ करता है, फेसबुक यूज़ करता है, इवन एसईओ के अंदर यूज़ होते हैं। ये एल्गोरिदम्स आपको बहुत हेल्प करते हैं ट्रेंड को फॉलो करने में, ट्रेंड को अंडरस्टैंड करने में। अच्छा, लोग क्या आजकल ढूंढ रहे हैं, बहुत सी वेबसाइट्स हैं वो आपको बताती हैं, आप कुछ टाइप करते हैं आपको पता चल जाता है ये चीज़ ट्रेंडिंग में है कि नहीं है, तो वहाँ से आपको कस्टमर के ट्रेंड्स पता चलते हैं और उसी की बेस के ऊपर आप कस्टमर का बिहेवियर जो है प्रिडिक्ट करते हैं।
और फिर ऐसी कैंपेन्स बनाते हैं जो उसको अट्रैक्ट करें, एंगेज करें और वो आपका प्रोडक्ट जो है उसको ख़रीदे। Influencer marketing, previously brand ambassadors का कॉन्सेप्ट आपने सुना होगा, अभी भी ब्रांड एम्बेसडर्स हैं, लेकिन ऑनलाइन या आप वेब के थ्रू या आप अपने जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इन्फ्लुएंसर्स हैं जो एक्चुअली सेलिब्रिटीज़ नहीं हैं, लेकिन उनका एक सर्कल अपना है, फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हैं, लोग उनको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, और बिजनेसेस ने क्या किया, उन इन्फ्लुएंसर को यूज़ करना शुरू कर दिया ताकि उनकी ऑडियंस तक वो पहुंच सके। फेमिलियर है ना इन्फ्लुएंसर Marketing से आप लोग? तो इंस्टा पे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंसर्स हैं, फेसबुक के ऊपर भी हैं, बट इंस्टा के इन्फ्लुएंसर्स जो हैं वो काफ़ी एग्रेसिवली काम कर रहे हैं। ख़ासतौर पे it's very beneficial अगर आपका कोई क्लोथिंग ब्रांड है या आपका कोई फूड का बिजनेस है तो उसमें इन्फ्लुएंसर्स बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। नेक्स्ट is ji mobile Marketing। आपका ये जो मोबाइल है इसमें वेरियस एप्लीकेशंस हैं, आप इसकी मदद से बाइंग सेलिंग भी कर सकते हैं, वेबसाइट एक्सेस कर सकते हैं, कुछ ख़रीदना है ख़रीद सकते हैं। प्लस डिफरेंट कंपनीज़ ने, बैंक्स ने स्पेशली एप्लीकेशंस ऐसी बना दी हैं जिसमें आप वो पर्सनलाइजेशन वाला एलिमेंट भी पूरा होता है और आपका डैशबोर्ड आपके सामने आ रहा है, आपने खोला है, आपके बिल जहाँ पे करना है वो ऐड हुए हुए हैं, बच्चों की फ़ीस वाला ऐड हुआ हुआ है, तो आपको एक पर्सनलाइज्ड किस्म का जो है वो वहाँ पे फील आ रही है। आपने क्या क्या ट्रांजैक्शन की, पिछले दिनों कौन सा बिल पे किया, everything is recorded over there और वो डैशबोर्ड आपको सारी चीज़ दिखा रहा है। प्लस इसी के अंदर वो अपनी नई आने वाली चीज़ें, कोई फीचर नया लेके आ रहे हैं, कोई सर्विस नई लेके आ रहे हैं, तो वो भी ऐड कर देते हैं। तो आपके बेसिकली जिसको हम एम कॉमर्स कहते हैं या मोबाइल कॉमर्स कहते हैं या मोबाइल Marketing कहते हैं, तो आपका मोबाइल भी अब जो है वो बिजनेसेस के लिए एक अपॉर्चुनिटी है to sell their products. Social listening, this is very important. Social listening ये है कि आप बिजनेसेस को अपॉर्चुनिटी मिली है कि वो अपने कस्टमर्स को सुन सकें, और वो डिजिटल एज की वजह से ही पॉसिबल हुआ। जब हम जाते हैं वेरियस प्रोडक्ट्स के फेसबुक पेज के ऊपर, हम कमेंट करते हैं, हम लाइक करते हैं, हम शेयर करते हैं या हम डिफरेंट ग्रुप्स में बात करते हैं, तो कंपनीज को अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो ट्रूली जान सकें कि उनके कस्टमर क्या पसंद कर रहे हैं, क्या नापसंद कर रहे हैं, कोई कंसर्न है, कोई कंप्लेंट है, कोई क्वेरी है, तो उनको ये मौका मिला है डिजिटल एज की वजह से कि वो इन कंसर्न्स को हल कर सकें, आपको ज़्यादा बेटर वे में सर्व कर सकें, ताकि आपका ट्रस्ट कायम रहे, लॉयल्टी बने और आप उनके साथ लॉन्ग टर्म बिजनेस रिलेशनशिप में जा सकें। यहाँ तक कोई क्वेश्चन?
कोई क्वेश्चन नहीं है? अच्छा चलें। ओके जी। E commerce and online sale पहले कहाँ मुमकिन था ये? जब तक इंटरनेट का इतना वास्ट यूज़ नहीं था because internet के बगैर आप ई कॉमर्स नहीं कर सकते। सो, आपकी बाइंग सेलिंग की एक्टिविटी जो है वो कंपनीज को मौका मिला कि अपने फ़िज़िकल स्टोर के अलावा आप देखें आप जिसने किसी ने काम करना है उसके लिए पूरी दुनिया ओपन पड़ी है। आप एक शॉप खोलते थे तो वो एक सर्टन एरिया में वो शॉप होती थी जैसे आप आपका मोबाइल एसेसरीज और शॉप का है। और उसके बाद अगर आप दूसरी शॉप खोलते थे तो फिर आप एक स्पेसिफिक एरिया को सर्व करते थे। लेकिन अगर आप ऑनलाइन सेलिंग में चले जाते हैं तो फिर पूरा पाकिस्तान आपका कस्टमर है। तो कंपनीज ने इस अपॉर्चुनिटी को यूज़ किया और उसकी वजह से ग्लोबल कस्टमर तक वो पहुँच पाए। पाकिस्तान में काम से ज़्यादा उन्होंने बाहर भी काम करना शुरू कर दिया। फिर यूज़र एक्सपीरियंस बहुत अच्छा दिया उन्होंने, ऑप्टिमाइज़ किया कस्टमर को। वेबसाइट पे जाके लगने लग गया कि यार ये तो बड़ी ज़बरदस्त बनी है। हम जाते हैं कहीं वेबसाइट से, हम करते हैं शॉपिंग भी, एंड we feel कि ये ट्रस्ट वर्दी है, क्रेडिबल है। अब जैसे दराज है, दराज की किसी ने बात की थी, जिनका दराज पे आप काम करें, आप काम करें, तो दराज जो है उसकी कितनी क्रेडिबिलिटी है पाकिस्तान में? It's a market place जहाँ जाके आप अपनी चीज़ें ख़रीदते हैं। इसके अलावा और बहुत से ब्रांड्स हैं। अब तकरीबन हर ब्रांड ने ही ई कॉमर्स शुरू कर दिया हुआ है। आप कर रही हो फौजिया ई कॉमर्स?
जी ऑनलाइन ही है स्टोर हमारा दो साल से।
ऑनलाइन है, हाँ। अभी आपको वैसे तो कोई सेटअप नहीं है ना?
नहीं वैसे नहीं।
कैसा है आपका जा रहा है ई कॉमर्स?
बहुत ज़बरदस्त।
ज़बरदस्त जा रहा है। और पेमेंट कैश ऑन डिलीवरी है?
जी एडवांस भी है जो हमारे रेगुलर कस्टमर हैं वो एडवांस पेमेंट पे भी चले जाते हैं और कैश ऑन डिलीवरी पे ज़्यादातर होता है। ख़वातीन कंफर्टेबल होती हैं।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है। तो बेसिकली जो ई कॉमर्स है वो जैसे इन्होंने बताया कि इनका अभी तक पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली कैश ऑन डिलीवरी का बहुत ज़्यादा है because of lack of trust element. लोग एतबार नहीं करते, मंगवाएं कुछ आ कुछ जाता है, और उसमें अपना ही कसूर है, लोगों ने बहुत ज़्यादा चीटिंग की है इसके ऊपर, और सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स, गलत प्रोडक्ट्स, इस तरह की चीज़ें करने की वजह से लोग अब ट्रस्ट नहीं करते।
मैम ये तो बड़ा फॉर्चुनेट है कैश ऑन डिलीवरी अगर ना होती तो बैंकिंग वाली ऐप्स तो अभी तक बैंक्स उतना नहीं कर रहे कि इंटीग्रेट करें आपकी वेबसाइट से, ये भी उनके भी बहुत सारे इश्यूज हैं। तो ये तो कैश ऑन डिलीवरी तो बल्कि अच्छा है, इसीलिए तो ई कॉमर्स I think promote हो गई पाकिस्तान में।
जी जी, ई कॉमर्स वैसे ग्लोबली ही प्रमोट हुई है, ख़ास तौर पे कोविड के बाद। जो बात आप कर रहे हैं ना, वो ट्रस्ट डेफिसिट वाला मसला है, बैंकों को भी एतबार नहीं है, इसीलिए वो अपने पेमेंट गेटवेज इनके साथ अटैच नहीं करते। अभी तक 90% ऑफ आपकी जितनी ई कॉमर्स है वो कैश ऑन डिलीवरी है।
तो इस, ये एक बहुत बड़ी हिंड्रेंस है, ग्रो नहीं कर पा रहा, क्योंकि कैश ऑन डिलीवरी का मतलब ये है कि आपको एक फिर बंदे रखने पड़ेंगे जो आपका कैश हैंडल करें। अगर बैंक टू बैंक आपके अकाउंट में आ जाए तो that is more easier. ऐसा ही है,
और रिफ्यूज़ल के चांसेस कम होते हैं।
रिफ्यूजल के चांसेस कम होते हैं।
लोग ऑर्डर करते हैं
जो पाकिस्तान में हो रहा है ना, this is not e commerce.
Yes ma'am, courier company है, टीसीएस है, कुछ और भी है जहाँ सीओडी का अकाउंट ओपन है, उसमें हम लगवा देते हैं तो वो हमारे बैंक में आ जाती है, लेकिन पेमेंट आती है आफ्टर सम टाइम।
जी ठीक है, सम टाइम आती है। जी जी जी, ऐसा ही है। एक्चुअली जो पाकिस्तान में हो रहा है ना, this is online selling, this is not e commerce. E commerce होता है जब आप पेमेंट भी वहीं करते हैं। तो पाकिस्तान में basically this is not e commerce, हम इसे ई कॉमर्स कह रहे हैं, आप इसको डिजिटल सेलिंग कह सकते हैं या ऑनलाइन सेलिंग कह सकते हैं। ट्रू ई कॉमर्स में आपने इन एनी केस पेमेंट वहीं करके आना है, तब आपका ई कॉमर्स क्लोज होता है। बहरहाल ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, वेरी बज़ वर्ड, लेकिन बड़ा फुल फ्लेज टॉपिक है, इसके ऊपर हम ज़्यादा बात नहीं कर पाएंगे ड्यू टू टाइम कंस्ट्रेंट। तो ये एक अपॉर्चुनिटी है basically continuous adaptation, another opportunity for businesses के डिजिटल एज में अगर उन्होंने सर्वाइव करना है, अगर कामयाब होना है, तो बदलते तौर तरीकों के साथ उनको अपने आप को टेक्नोलॉजी के साथ अटैच करना होगा, टेक्नोलॉजी को यूज़ करना होगा। इसमें एक बहुत बड़ी मिसाल है नोकिया की। नोकिया कितना बड़ा ब्रांड था, ख़त्म हो गया, क्योंकि उन्होंने क्या किया,
एंड्रॉयड पे वो।
टेक्नोलॉजी को अडेप्ट नहीं किया, अब चेंजिंग कस्टमर नीड्स वांट्स को अंडरस्टैंड नहीं किया, अपने प्रोडक्ट को उसके अकॉर्डिंगली चेंज नहीं किया, now they are out of market. तो इस हद तक ज़रूरी है कि बिजनेस ख़त्म हो सकता है आपका, क्योंकि ये जो कस्टमर है ये अगर आपको पसंद नहीं करता तो आप you have no reason to exist. Your business is all about having customers. तो बॉटम लाइन में अगर हम डिस्कस करें तो बेसिकली जो Sales and Marketing है डिजिटल एज में फॉर एनी बिजनेस, उसमें जैसा कि हमने बात की कि टेक्नोलॉजी, डाटा को यूज़ करें, पर्सनलाइज्ड कस्टमाइज्ड एक्सपीरियंस दें अपने कस्टमर्स को ताकि वो आपको Sales देता रहे। ठीक है जी, this is the bottom line. और बिजनेस सिनेरियो में आपके कस्टमर का जो चेंजिंग बिहेवियर है उसको आप तभी कोप अप कर सकते हैं जब आपके पास रिक्वायर्ड टेक्नोलॉजी या टूल्स हैं। तो ये तो कुछ अपॉर्चुनिटीज़ थी जो डिजिटल एज की वजह से बिजनेसेस को मिली, Sales and Marketing के प्रोफेशनल्स को मिली। इन अपॉर्चुनिटीज़ के साथ कुछ चैलेंजेस भी हैं।
वो कहते हैं ना, हर चीज़ का सब अच्छा नहीं होता, कुछ प्रॉज होते हैं, कुछ कॉन्स होते हैं। तो जहाँ अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मसले मसाइल भी हैं बिजनेसेस को इस डिजिटल एज की वजह से। उसमें सबसे जो बेसिक है that is information overload. Customer को बहुत ज़्यादा बम्बार्डमेंट है ऑफ इंफॉर्मेशन। जैसे कि हमने कहा कि हमको लफ्ज़ ही बोलते हैं, कोई टाइप ही करते हैं तो धड़ाधड़ फेसबुक वो ही हमें दिखाए चले जाता है। जोड़ा लेना हो उस पर डाला है आपने, फिर सारे नीचे से वो बार बार वही आई जा रहे हैं और एंड पे आप कंफ्यूज हो कहते हैं यार छोड़ो परे। तो वो जो एक्सेस इंफॉर्मेशन आ रही है वो समटाइम कस्टमर को कंफ्यूज कर रही है। और इतनी सारी इंफॉर्मेशन में से बिजनेसेस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है कि वो किस तरह से अपने आप को नुमाया कर सकें कि कस्टमर उनको सुने। तो बेसिकली यहाँ पे चैलेंज है मार्केटियर्स के लिए कि वो कौन सा कंटेंट अडॉप्ट करें ताकि उनका कस्टमर जो है एंगेज हो सके, अट्रैक्ट हो सके और उनका प्रोडक्ट ले सके। तो टू मच इंफॉर्मेशन जो है actually that is creating problem. The next one is changing consumer behaviour, जो हमने शुरू में बात की। कंज्यूमर का बिहेवियर चेंज हो रहा है, डिमांडिंग होता जा रहा है, एक्सपेक्टेशंस बढ़ती जा रही हैं। क्यों एक्सपेक्टेशंस बढ़ रही हैं?
ऑप्शंस बहुत ज़्यादा, बम्बार्डमेंट इतनी होती है तो कहता है कि अब मुझे इससे भी बढ़ के कोई चीज़।
बेसिकली जो एक्सपेक्टेशंस बढ़ रही हैं ना, वो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से बढ़ रही हैं। वो मैं मिसाल देती होती हूँ, शायद फौजिया ने पहले सुनी हो, कि वो पहले हम टीवी के उठ के चैनल चेंज करते थे, उसके बाद रिमोट साहब आ गए, फिर हमने रिमोट से करना शुरू कर दिया। अब हम दूर से बैठ के कुछ बोलते हैं तो वो हमें वो दिखाने लग जाता है। तो अब नेक्स्ट लेवल पे पता नहीं क्या होगा कि मैं दिमाग में ही सोचूं तो वो प्रोग्राम लग जाए। तो जो टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट है उसने हमारी ख्वाहिशात का जो पैरामीटर है उसको बढ़ा दिया है, that we are just feeling and thinking अच्छा जो मैं सोचता हूँ वैसे हो जाएगा। कि ज़माने में औरतें हाथ से कपड़े धोती थी, फिर उसके बाद वो एक लोहे की सी मशीन आ गई इतनी बड़ी सारी, उसमें वो डालने लग गई कपड़े, अब ऑटोमेटिक आ गई, या वो धो धो के सुखा के, तो कल को मुझे लगता है बच्चा खड़ा कर देंगे उसके आगे तो यूनिफॉर्म ही पहना दिया करेगी।
आवाज दे देती है मुझे निकाल लो।
तो वो हो रहे हैं रिपोर्ट एडी उसके लिए।
ए आई वो आ जाएगी ना कल को, उसमें भी तो आपका मतलब कहने का ये कि हमारी ये ख्वाहिशात इसीलिए बढ़ती जा रही हैं और यही बड़ा चैलेंज है बिजनेसेस के लिए कि कस्टमर रिसर्च बहुत कर रहा है। अच्छा, अब कस्टमर, ये बड़ा मसला है ना, कस्टमर कहता है जी मुझे ज़्यादा पता है, मुझे ज़्यादा पता है। मैं परसों डॉक्टर साहब के पास गई हुई थी, मेरी mother she was not well तो उनको लेके तो वो डॉक्टर साहब मुझे कहते जी वो मैडम आपको पता ही होगा, वो कोई चैट जीपीटी के पता नहीं क्या है। मैंने कहा जी बिल्कुल है, वो एआई टूल है। तो कहते वो मेरे पास एक मरीज़ आया, उसने कहा जी मैंने अपने सिम्टम डाल के भेजे तो उसने दवाई भी बता दी। तो अब वो मतलब इस तरह की चीज़ें जो हैं वो those are getting common ना। तो वहाँ पे कस्टमर अब वो आके डॉक्टर को बता रहा है कि मेरे पास तो दवाई भी है, तुम बस वेट कर दो कि दवाई ठीक है कि गलत है। तो डॉक्टर साहब परेशान हो रहे थे कि मेरा मतलब बिजनेस तो नहीं चौपट होने वाला। मैं कहा नहीं डॉक्टर साहब कोई मसला नहीं है, अभी अभी आपका कुछ साल काम चलता रहेगा। तो बेसिकली अब कस्टमर जो है उसको ज़्यादा पता है, वो रिसर्च बहुत कर रहा है, रिव्यूज़ देख रहा है, रेटिंग देख रहा है, व्हाट्सएप पे हम साई से मशवरा ले रहा है, अच्छा मैं कौन से कपड़े लूँ, किस कौन सा ब्रांड अच्छा है, कहाँ सेल लगी है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा जो है उसकी जो एम्पावरमेंट है वो अब एक चैलेंज बनती जा रही है बिजनेस के लिए कि आपको ऐसे लोग चाहिए जो अपडेटेड हों, अंडरस्टैंड करते हों इस चेंजिंग बिहेवियर को और उसके साथ कोप अप कर सकें। यानी अगर कस्टमर का कोई सवाल है क्या महंगे क्यों हैं, ये बड़ा सवाल कॉमन होता है, ये कीमत बड़ी हाई है, तो आपका बंदा जो है उसको पता हो कि मैंने इसको हैंडल किस तरह करना है, इसको कौन सी चीज़ अपने प्रोडक्ट की सर्विस की दिखानी है कि ये ट्रूली समझने लग जाए कि मैं इसको एक वैल्यू दे रहा हूँ। <clears throat> इंक्रीज्ड कंपटीशन, चूँकि ई कॉमर्स या ऑनलाइन सेलिंग में आपको कोई फिजिकल शॉप नहीं चाहिए, आपको कोई स्टाफ नहीं चाहिए, तो हर बंदा जो है जिसने वेबसाइट बना ली, जैसे फेसबुक का पेज बना लिया, वो आपका कंपेटिटर बन गया। कोविड के दिनों में मुझे मेरे एक दोस्त हैं, उनकी एक दिन कॉल आई और उन्होंने कहा, जब फर्स्ट वेव आई थी, जब लोग बहुत डर गए थे और अंदर सारे, तो उन्होंने मुझे कहा जी कि साइकिलों का बिजनेस बहुत अच्छा है। मैंने कहा जी कैसे? उनको थोड़े अरसे बाद ना जोश उठता होता है, तो वो चूँकि मैं दोस्त हूँ तो वो कहते हैं पता नहीं ये मशवरा अच्छा देंगी। तो ये कॉल मेरे साइड कि जी नीले गुंबद से कोई बंदा साइकिलें ले रहा है और उसने एक पेज बनाया और धड़ाधड़ मुंह मांगी कीमत जो है ना उसको मिल रही है और डिफेंस में वो साइकिल जो है ना वो सप्लाई कर रहा है। पता नहीं क्या उन्होंने उसका मुझे कोई नाम भी बताया। तो उन्होंने कहा जी मेरे जहन में ये आइडिया आ गया, मैं तो ये करने लगा हूँ, आपका क्या मशवरा है? मैंने कहा अच्छा भाई अब मशवरे से पहले मुझे थोड़ी मोहलत दें कि मैं देख सकूँ कि आप क्या करना चाह रहे हैं। तो वो साइकिल ऑनलाइन के पता नहीं बाइक ऑनलाइन, वो मैंने ज़रा टाइप ही किया ना फेसबुक पे, तो नीचे कोई दर्जनों उस तरह के ऑप्शंस खुल गए। अब किसी के बारह फॉलोअर हैं, किसी के सौ फॉलोअर, अब नज़र ही आ रहा था कि किसी ने हिट एंड ट्रायल किया हुआ है, बट उसमें एक दो थे जो अच्छा काम कर रहे थे। तो मैंने उन साहब को कहा, मैंने कहा there is already a very big competition. उस कंपटीशन में मिसाल है पचास लोग अगर ऑनलाइन साइकिलें बेच रहे हैं तो फिफ्टी वन जो आप होंगे, आप क्या ऐसा करेंगे कि उन फिफ्टी वन में से आप उभर के सामने आए? तो बेहतर है कि ये पंगा ना लें और आराम से जो आप कर रहे हैं वो आप करते रहें। तो होता यही है कि ईज ऑफ स्टार्ट है, कोई बंदा भी जाके आप, लेकिन वो आपका कंपटीशन कंसिडर हो रहा है, उससे आप डिफरेंट कैसे होंगे, वो ये एक मरहला है फिर कि आपने कट थ्रू द नॉइज़ करना है या आपने स्टैंड आउट करना है, तो फिर आपकी ब्रांडिंग कैसी होनी चाहिए, क्या ऐसा लेके आएंगे कि आप दूसरों से मुनफरिद नजर आएं। So this is the challenge. <clears throat> Data privacy and security, ख़ास तौर पे ई कॉमर्स के हवाले से जब हम बात करते हैं तो चूँकि डाटा इकट्ठा हो रहा है, हमने इसको ब्लेसिंग कहा अपने लिए, लेकिन इस डाटे की सिक्योरिटी और प्रिवेसी भी बिजनेसेस के लिए चैलेंज है। आए दिन ये बैंक्स के अकाउंट्स हैक होते हैं, वो इसी वजह से होते हैं कि कस्टमर्स की एप्लीकेशन में कोई इन्फॉर्मेशन रह गई या वो ऑनलाइन कर रहा था। इसके अलावा जो है वो दीगर और ऐसी एग्जांपल्स मिलती हैं जहाँ पे आपने अपना क्रेडिट कार्ड का नंबर शेयर किया होता है या डेबिट कार्ड का, और आपके साथ कोई हादसा या हो जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बैंक्स के ऊपर, कंपनीज़ के ऊपर, कि वो आपके डाटा की सिक्योरिटी को भी इंश्योर करें।
डाटा सेल भी हो रहा है ना।
जी
हम्म सेम here.
ऐसा ही है, डाटा सेल भी हो रहा है। तो ये चीज़ें एक चैलेंज बन गई हैं बिजनेसेस के लिए। Ad blockers and ad fatigues. अब इतनी मेहनत से Marketing वाले एड्स बना रहे हैं कि फेसबुक पे चलेंगी या वेबसाइट के बीच में आएंगी या कुछ इस तरह होगा, और जो इंटरनेट यूज़र है उसने एड ब्लॉकर लगा दी है, अब ऐड नहीं वो देख पा रहा, तो आपकी मेहनत जो है वो ज़ाया चली गई। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कंपनीज़ के लिए। अब उनको डिफरेंट वेज ढूंढने पड़ रहे हैं कि कन्वेंशनल, जी ये सोल्यूशन भी यही है कि फिर आप उसमें कोई अल्टरनेट स्ट्रेटजी ढूंढें, कोई इन्फ्लुएंसर, अगर आप की एड नहीं देख पा रहे लोग तो फिर और आप क्या तरीका कर सकते हैं, फिर कोई कंटेंट और टाइप का क्रिएट करें, कोई वीडियो का चैनल बनाएं, कोई आप जो है वो इन्फ्लुएंसर को इंगेज करें।
सोल्यूशन।
तो ये चैलेंज इसीलिए कि अगर ऐड नहीं देख रहा तो फिर उसको आपने किस तरह से इंगेज करना है। ठीक है जी। R O I measurement, return on investment. जब भी आप कुछ इन्वेस्ट करते हैं बिजनेस पे, नेचुरली आप चाहते हैं कि उस पर आपको रिटर्न आए। तो Marketing का बजट जब इन्वेस्ट होता है तो हमें कस्टमर चाहिए होते हैं, उसका आर ओ आई जो है वो हम इससे मेजर करते हैं कि कितने कस्टमर आए और उन्होंने कितने की परचेज़ की। तो आर ओ आई डिजिटल के केस में थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि साइमल्टेनियसली आपने फेसबुक पे भी ऐड चलाई हुई है, आप इंस्टा पे भी एड रन कर रहे हैं, आपने कोई टिकटॉक भी की हुई है, आपने एस ई ओ भी किया हुआ है अपनी वेबसाइट का, तो आप समटाइम डिटरमिन नहीं कर पाते कि आपका कौन सा जो प्लेटफॉर्म है वो एक्चुअली आपको हेल्प कर रहा है। वेबसाइट पे जो ट्रैफिक आ रही है वो कहाँ से आ रही है, तो आर ओ आई एग्जैक्टली किसी प्लेटफॉर्म का आप फाइंड आउट नहीं कर सकते। सो इसके लिए ज़रूरी है कि आपने अगर मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर एड्स चलाई हैं तो आपका एनालिटिक्स या आपके जो एनालिटिकल टूल्स हैं वो इतने अच्छे होने चाहिए कि आपको बाइफरकेट करके बताएं कि इतनी ट्रैफिक आपको यहाँ से आ रही है, या आपके जो डाटा एनालिटिक्स के लोग हैं उनकी कैपेबिलिटी इस तरह की होनी चाहिए कि डिफरेंट मैट्रिक्स को देखते हुए वो आपको बता सकें कि आपको कहाँ पे कैंपेन को मज़ीद रन करना चाहिए और कहाँ बंद कर देना चाहिए। टेक्नोलॉजी एंड स्किल गैप जो हम बात कर रहे हैं कि <clears throat> technology बहुत रैपिडली चेंज हो रही है और इसके साथ साथ जो लोग Sales and Marketing के प्रोफेशन में हैं या अपना बिजनेस कर रहे हैं, अपने लिए खुद Sales and Marketing की एक्टिविटी कर रहे हैं, उनका एक तरफ उन्होंने काम करना है और दूसरा अपने आप को अपग्रेड भी करना है। There is no excuse कि ये अच्छा मैं तो बिज़ी हूँ तो मैं कैसे अपना पेज बनाऊँ या मैं क्या करूँ, उसको या नई कोई चीज़ आ गई है तो उस नई चीज़ का उसको पता नहीं है। तो ये साथ साथ आपको इस गैप को, आपकी स्किल सेट और टेक्नोलॉजी का जो गैप है उसको आपको कवर करने की ज़रूरत है, which is a challenge at the individual level. Simultaneously negative online reviews and publicity. So businesses के लिए ये भी चैलेंज है कि कोई शिकायत अगर कस्टमर को पैदा हो रही है तो then and there उसको रिजॉल्व करें, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो वो जाके आपके बारे में कुछ ऐसा वैसा लिखाएगा।
ना एक रिव्यू दस रिव्यू पे भारी पड़ जाता है।
जी, हमें पॉजिटिव जितने लिखे होते हैं हम वो छोड़ के ना, जो नेगेटिव लिखा होता है ना उसको ज़रा ज़्यादा, ह्यूमन नेचर है ना, हम बाय डिफ़ॉल्ट हम नेगेटिव हैं, तो हम जो है वो नेगेटिव चीज़ हमें ज़्यादा अपील कर रही होती है।
एक रिव्यू दस रिव्यू पे भारी पड़ता है। ज़्यादा इंस्पायर करती है।
तो होता ये है कि यहाँ पे आपकी टीम बड़ी क्विक हो कि अगर कोई ग्रीवियंस, और इसमें कई जो हैं कंपनीज जो हैं वो बड़ा प्रोएक्टिवली कस्टमर को खुद ही रिव्यू के लिए, जैसे मैं कुछ एक तो वेबसाइट्स यूज़ करती हूँ तो the moment उनका प्रोडक्ट मेरे घर लैंड होता है साथ ही मुझे ईमेल आ जाती है, जी हमें बताएं कि आपका कोई प्रॉब्लम तो नहीं, या कॉल आ जाती है। तो वो प्रोएक्टिव हैं कि इससे पहले कि मैं फेसबुक पे जाके कुछ नेगेटिव लिख के आऊँ या उनकी वेबसाइट पे कुछ नेगेटिव रैंकिंग करूँ, बेटर है कि वो मुझे पहले ही जो है वो उसको एड्रेस कर दें।
जैसे राइडर वगैरह आते हैं वो भी अपने स्टार दे देते हैं कि टू स्टार बताएंगे आपको, वन स्टार, टू स्टार या फाइव स्टार है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, उनको स्टार बहुत ही चाहिए होते। वकार साहब आप बहुत खामोश हैं।
I'm enjoying it.
अच्छा, thank you sir. तो basically reputation, online reputation manage करना जो है वो बहुत बड़ा चैलेंज है कंपनीज के लिए, और जो है वो इसका, इसका बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है। कीपिंग पेस विद टेक्नोलॉजी, जो हमने पीछे बात की वो था स्किल, इंडिविजुअल की स्किल और टेक्नोलॉजी, और यहाँ पे कंपनी लेवल के ऊपर जो भी आपकी नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं उनको आपको एम्ब्रेस करना है जो आपसे रेलेवेंट है।
यानी अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपके बिज़नेस में लागू होती है तो आपको उसको एम्ब्रेस करना है। वेबसाइट के ऊपर चैट बोर्ड्स लगाने हैं। इसके अलावा आप, आपको देखना है कि आप, ज़रूरी नहीं कि आप सब चीज़ें करें, सब चीज़ें नहीं हो सकती, बट द मोस्ट रेलिवेंट। मैंने कुछ दिन पहले एक साहब को फ़ोन किया, वो बड़ी अच्छी बड़ी कंपनी में एचआर के हेड थे और उन्होंने कहा जी मैं व्हाट्सएप यूज़ नहीं करता। तो मैंने उन्हें देखा नहीं हुआ था, तो मैंने अब उनका जो इमेज मेरे माइंड में बना वो ये बना कि शायद ये तो बूढ़े या ये बीमार हैं। अच्छा, बूढ़े मैंने इसलिए नल एंड वॉइड कर दिया क्योंकि my father is माशाल्लाह 84 years old and he is using WhatsApp. तो मैं कहा अगर मेरे अब्बू यूज़ कर सकते ये बूढ़ा नहीं है, फिर ये बीमार है, क्योंकि डॉक्टर्स भी आपको मना करते हैं in case of hypertension कि आप टू मच मतलब स्टे अवे फ्रॉम व्हाट्सएप और स्क्रीन टाइम वगैरह अपना कम करें। तो ये होता है कि जब आप अपडेटेड नहीं हैं तो फिर आप ऑब्सोलीट हैं, बैकवर्ड हैं, ये आपका एक इमेज बनता है। तो टेक्नोलॉजी जहाँ तक ज़रूरी है उसको इनकॉर्पोरेट करें।
फिर आपने जब देखा तो क्या हुआ?
से नहीं, मैंने देखा नहीं उनको अभी तक, अभी तक से मफरूज़े भी बात है। बहरहाल ये पहला फीलर था मुझे जो आया कि ये व्हाट्सएप नहीं यूज़ करते।
टिकटॉक भी और व्हाट्सएप भी यूज़
हाँ, अच्छा आजकल कौन है जो कि मुझे व्हाट्सएप में यूज़ नहीं करता, अजीब सा ही लगता है ना, करते ही हैं लोग ना।
ना चाहते हुए भी यूज़ करना पड़ता है।
तो अच्छा जी, coming back to the point कि टेक्नोलॉजी को एम्ब्रेस करना है, टूल्स को यूज़ करना है। <clears throat> हमने पहले जैसे नोकिया की बात ऑलरेडी कर ली हुई है। फ्रेगमेंटेड कस्टमर जर्नी, कि अब कस्टमर की जो जर्नी भी है ना वो भी कोई तुक की नहीं है। वो मोबाइल पे आपको ढूंढ रहा है, लैपटॉप से बैठ के आपको मज़ीद आपके बारे में जान रहा है और फाइनली जाके आपकी दुकान से चीज़ खरीद रहा है, है ना?
पूछते हैं ऐसे ही है।
ऐसा ही है ना
लोकेशन।
कि वो सारी बात करने के बाद इधर उधर से घूम के उसने कहा ये मेरे रास्ते में पड़ती है दुकान, मैं उधर से जाके ले लूँगा। तो अब उस केस में भी जो है वो तमाम टच, इनको कहते हैं टच पॉइंट्स। टच पॉइंट्स वो जगह होती हैं जहाँ कस्टमर और आप डायरेक्ट होते हैं। आपकी ईमेल, आपका फेसबुक, आपकी वेबसाइट, आपकी फ़ोन कॉल और आपका एसएमएस, ये टच पॉइंट्स हैं जिस जितने भी किसी कंपनी ने टच पॉइंट्स रखे हुए हैं, यानी इसमें आपके और कस्टमर के बीच कोई नहीं होता। तो एक यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करना अक्रॉस ऑल टच पॉइंट्स कि अच्छा जिसने वेबसाइट पे देखा, फिर फेसबुक, अब आपकी वेबसाइट कुछ कह रही हो, आपका फेसबुक कुछ और कह रहा है, दुकान पे गए वहाँ कुछ और ही हो गया है, तो this is something very negative. ये बहुत पुअर कस्टमर एक्सपीरियंस है। मैं एक बड़े लीडिंग फैशन स्टोर की ट्रेनिंग करवा रही थी, रिटेल फैशन स्टोर, और उन उधर उन्होंने मुझसे शिकवा किया। उन्होंने कहा जी बेसिकली उनके कस्टमर सर्विसेज, Marketing, operation और Sales के लोग बैठे हुए थे। उन्होंने कहा जी ये फेसबुक पे लिख के लगा देते हैं फ्लैट इतने परसेंट ऑफ, स्टोर वाले को पता नहीं होता, या तो वो फ्लैट नहीं होता, वो सिलेक्टिव आइटम्स पे होता है, और या वो प्रोडक्ट ही नहीं होता जिसमें उन्होंने सेल लगाई होती है। लोग फेसबुक देख के आके स्टोर पे वो बेचारे मैनेजर की जो है वो क्लास लेते हैं, वो कहते हैं जी वो बेचारा, वो कहते हैं मुझे पता ही नहीं होता, और एसएमएस कर देते हैं फ्लैट इतने परसेंट ऑफ।
सेल हो गया।
तो जब आपकी ये जो डिस जिसे कहते हैं कि आपकी वो सिनर्जी नज़र नहीं आती या आपकी कोऑर्डिनेशन नज़र नहीं आती, तो कस्टमर इसका बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट लेता है। तो बिजनेसेस के लिए चैलेंज है कि वो across all platforms, all channels एक बयान रखें।
इसमें मैडम ये भी तो हो सकता है कि अगर उसके साथ एक लफ्ज़ ये लिख दिया जाए कि ये ऑफ़र ऑनलाइन के लिए है, शॉप से अवेलेबल नहीं होगी।
जी जी, क्लैरिटी की ज़रूरत है ना। अब आप कह रहे हैं जी क्लैरिटी नहीं है, फ्लैट आपने लिख दिया कि जी फ्लैट बीस परसेंट ऑफ है, ऑनलाइन पे है, ऑफलाइन पे है, कुछ कंपनीज ने लिखा होता है, लेकिन वो बेचारों का स्पेसिफिक केस था।
जी।
उन्होंने कहा जी ये सारी गालियाँ जो है ना कस्टमर की, वो हमारे मैनेजर साहब बेचारे सुनते हैं और माफ़ी तलाफ़ी करके फिर उनको।
मैम आप इनको थोड़ा गाइड कर दें कि आपका फिजिकल भी सेटअप है और ऑनलाइन भी है, तो प्राइस जो है ऑनलाइन क्या होनी चाहिए, फिजिकल दोनों सेम बात तो नहीं रखी जा सकती।
जी जी, देखिए वो प्राइस तो एक आपने उसको डिटरमिन, क्योंकि आपको ओवरहेड्स उधर नहीं आ रहे ना, लेकिन ऑफ कोर्स वेबसाइट अगर आपने अपनी बनाई है तो उसकी मेंटेनेंस की कॉस्ट है, और ख़ाली वेबसाइट बनाना काफ़ी नहीं होता, ऑनलाइन बिजनेस को आपको प्रमोट भी करना होता है। ये एक बड़ा कॉमन सवाल है जो मुझसे अक्सर लोग कहते हैं जी my website है, सेल नहीं है। और भाई वेबसाइट है तो कस्टमर को पता ही नहीं आपकी वेबसाइट है, तो क्या वेबसाइट पे कहाँ से सेल आएगी? तो आपको उस वेबसाइट को प्रमोट भी करना होता है। तो ये एक्सपेंसेस आप फिर कॉस्ट में इनकॉर्पोरेट करते हैं।
यूजली मैम प्राइस हाई होती है वेबसाइट पे as compare to physical store.
नहीं, वो वो आपको देखना है ना, आप, आपका जो बिजनेस मॉडल है स्पेसिफिकली उसके अंदर क्या चीज़ आ रही है। आप जो ऑनलाइन चीज़ें बेच रहे हैं उनकी कॉस्टिंग में आप उसका खर्चा डालेंगे जो आपको ऑनलाइन Marketing, और जो आपकी फिजिकल शॉप है उसका आपको पता ही है कि आपने वहाँ पे किन चीज़ों को ओवरहेड्स को करना है, सैलरीज को करना है, स्टाफ को करना है, इस तरह से आप उसकी सेपरेट हो सकता है कि यहाँ कॉस्ट आपको कंपैरेटिवली कम आए या मे बी ज़्यादा है, अगर आपको प्रमोशन या Marketing के लिए बजट ज़्यादा लगाना पड़ रहा है। दुकान चूँकि आपकी अगर चली चलाई है तो वहाँ पे फुटफॉल वैसे ही बहुत होगा, ठीक है।
लेकिन शॉप पे तो।
हमें ज़्यादा ओवरहेड्स पड़ जाते हैं। उसका रेंट है, उसका इलेक्ट्रिसिटी का।
जी, ये केस टू केस वेरी कर रहा है ना। अगर आपके बिजनेस में आपको लग रहा है कि आपकी जो फिजिकल शॉप है उसका खर्चा ज़्यादा है, लेकिन हो सकता है उसकी Marketing के लिए आपको कुछ ना करना पड़ता हो, क्योंकि आप एक इस्टेब्लिश जगह पे बैठे हुए हैं और आपकी कस्टमर बेस ऑलरेडी है, जबकि ई कॉमर्स के केस में आपने कस्टमर बेस बनानी है। ठीक है जी। अच्छा जी, <clears throat> तो बेसिकली ये कुछ चैलेंजेस थे और कुछ अपॉर्चुनिटीज़ थी जो digital एज की वजह से बिजनेसेस को, Sales and Marketing प्रोफेशनल्स को मिली। लेकिन इन चैलेंजेस को कैसे फेस करना है और इन अपॉर्चुनिटीज़ को कैसे मटीरियलाइज करना है, इसके लिए Sales and Marketing प्रोफेशनल के अंदर भी कुछ स्किल्स होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप में वो रेलिवेंट स्किल सेट नहीं है तो वो अपॉर्चुनिटीज़ आप कभी भी ग्रैब नहीं कर सकते, उन चैलेंजेस को आप कभी ओवरकम नहीं कर सकते। तो मैंने ये टॉपिक इसलिए डाला था कि कुछ इसके ऊपर भी बात की जाए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि being a Sales and Marketing professional आपको डिजी स्किल्स आनी चाहिए, तभी आप इन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब कर सकते हैं। डिजी स्किल्स में नेचुरली जो हमने बात की कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आपको ना सिर्फ नो how हो बल्कि आपको पता हो कि इनसे आप क्या काम ले सकते हैं अपने बिजनेस के हवाले से। अगर आप एक प्रोफेशनल हैं, एक Sales पर्सन हैं, आपका LinkedIn has to be very strong, तो आप जो है वो आपकी डिजिटल प्रेजेंस में वो बहुत मैटर करेगा, क्योंकि कॉर्पोरेट भी या आपके क्लाइंट भी आपका प्रोफाइल देखेंगे जाके। इस तरह आपका फेसबुक का भी, अच्छा लोगों ने बनाए बहुत होते हैं लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि उन्होंने क्या उससे क्या शो करना चाह रहे हैं। यानी फेसबुक का पेज बनाया हुआ, उसमें फूलों की तस्वीरें दी हुई हैं। भाई if you are a professional या आप अपना बिजनेस रन कर रहे हैं और आपका मकसद ये है, क्योंकि अब फेसबुक वो नहीं है कि जी रिश्तेदारों के लिए आपने फेसबुक बनाया हुआ है, नहीं, आप कैरियर ओरिएंटेड हैं तो अपने कैरियर को परसू करने के लिए, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपने अपने बिजनेस के लिए बनाया हुआ है, तो वहाँ आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो नज़र आना चाहिए, आपका कंटेंट रेलिवेंट होना चाहिए, अपडेटेड होना चाहिए। Does it make sense? तो वो लोगों ने पता नहीं क्या क्या तस्वीरें डाल देते हैं जो किसी तरह से उनसे मुताबिकत नहीं रखती, तो कोई अगर उनके फेसबुक के पेज पे जाता भी है तो उसको यही लगता है कि यार ये रेलिवेंट बंदा नहीं है, मेरे पास तो ये आया था प्रपोजल लेके, तो यहाँ पे तो कुछ मुझे नज़र नहीं आ रहा कि ये करता क्या और क्या नहीं करता। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें कि आपकी डिजी स्किल्स आपके लिए या आपके बिजनेस के लिए जो यूज़ होनी है वो आपको पता होनी चाहिए और उनसे आपको फेमिलियर होना चाहिए। कुछ टर्मिनोलॉजीज़ हैं इसके अंदर भी यूज़ हुई हैं, ये आपको पता होनी चाहिए Sales and Marketing प्रोफेशनल।
सेकेंड नंबर पे एनालिटिकल स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। डिजी स्किल्स के साथ एनालिटिकल स्किल्स, एनालिसिस करना आना चाहिए, क्योंकि आपके पास जब है, पहले भी हमने बात की कि डाटा है, लेकिन वो डाटा किसी काम का नहीं अगर आप उसको एनालिसिस नहीं कर सकते, उससे रिपोर्ट्स नहीं बना सकते, उससे आप इंटरप्रेट नहीं कर सकते कि इस डाटा में ये चीज़ है, इसका क्या मतलब है, ये किस चीज़ को रिफ्लेक्ट कर रही है। तो डाटा एनालिटिक्स के टूल्स आपको यूज़ करने आने चाहिए, क्योंकि अब ये भी काम मुश्किल नहीं रहा। ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जिनमें आप डाटा डालते हैं तो आपको वेरियस तरह की रिपोर्ट्स, इवन आपके सी आर एम्स जो हैं वो भी आपको वेरियस तरह की रिपोर्ट्स निकाल के देते हैं। तो आपके अंदर as sales and marketing professional ये एबिलिटी होनी चाहिए कि आप उससे यूज़फुल इंसाइट्स जो हैं वो निकालें और फिर उसको अपने बिजनेस की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करें। Third one is content creation and story telling. Content creation, हमने बात कर ली कि कंटेंट कोई भी चीज़ है, तस्वीर भी हो सकती है, कॉपी राइटिंग भी हो सकती है, ब्लॉग हो सकता है, आर्टिकल हो सकता है। तो बीइंग अ मार्केटियर आपको पता होना चाहिए कि कौन सा कंटेंट बेसिकली मेरे बिजनेस को बेस्ट डिस्क्राइब करता है और कौन सा कंटेंट मेरे कस्टमर्स को इंगेज करता है, कौन सा कंटेंट जो है उससे मुझे अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। Story telling is also a form of content creation, जिसमें आप एक स्टोरी के थ्रू अपने ब्रांड के बारे में बताते हैं। बचपन में याद है ना वो हम मॉरल ऑफ द स्टोरी, कोई अच्छी बात बताने के लिए कहानी सुनाई जाती थी। तो ब्रांड्स भी स्टोरी टेलिंग करते हैं ताकि, क्योंकि हम इंसान का जो जहन है वो स्टोरीज को याद रखता है, तो टू स्टे कि वो मेमोरेबल रहे, यादगार रहे, ब्रांड्स जो हैं वो स्टोरी टेलिंग का सहारा लेते हैं। तो मार्केटियर्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि स्टोरी टेलिंग की स्किल का उनको पता हो। अडेप्टेबिलिटी एंड लर्निंग एजिलिटी, जो हमने पहले बात की कि अगर आपने इस, इस चलती दुनिया में अपने आप को रवां दवां रखना है तो इसके तकाजे आपको समझने होंगे। चेंज जहाँ रिक्वायर्ड है वो करें, वो चेंज आपकी तालीम में हो सकती है, आपकी क्वालिफिकेशन में हो सकती है, आपके तजर्बे में हो सकती है, प्रोवाइडेड आप में पैशन है कुछ नया करने का, सीखने का जज्बा है, सीखने का शौक़ है, क्यूरियस हैं आप, नई चीज़ें ट्राई करना चाहते हैं, नए टूल्स टेक्निक्स ट्राई करना चाहते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है जो आप में होनी चाहिए। Expertise in using C R M, आपको पता होना चाहिए सी आर एम्स को किस तरह इफेक्टिवली यूज़ किया जा सकता है, और कोई साइंस नहीं है, चुप करके आप इंटरनेट पे डालें जी easy and best C R M, वो आपको बता देगा। फ्री हैं, कितने सारे सी आर एम्स फ्री हैं, उनको आप ट्राई करके यूज़ करके अपने लिए उसको बेनिफिशियल कर सकते हैं। Communication and collaboration, so sales and marketing का फंक्शन मैंने कहा था कि आइसोलेशन में नहीं हो सकता। एक Sales पर्सन को, एक मार्केटियर जो है उसको बहुत ज़्यादा अपने फंक्शंस दोनों के साथ कोलैबोरेट करने प्लस कस्टमर सर्विसेज के साथ कोलैबोरेट करने की ज़रूरत होती है कि काम मिलजुल के किया जाए, because their end goal is to create happy and satisfied customers. वो इसी सूरत है जब आप कोलैबोरेट करके करेंगे। और कम्युनिकेशन स्किल तो I think is top of everything कि अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल जो है वो अच्छी नहीं है तो उसको अच्छा करें। आइडियाज़ किस तरह प्रेजेंट करने हैं, किस तरह प्रपोजल ड्राफ्ट करने हैं, किस तरह कस्टमर को मिलना है, किस तरह उससे बात करनी है, ये ज़रूरी है आपके लिए। क्योंकि अब यहाँ पे कस्टमर सिर्फ ऑन साइट नहीं है बल्कि ऑनलाइन भी है, जहाँ पे वो आपको नहीं देख पा रहा, आप उसको नहीं देख पा रहे, तो आपने उससे कैसे कम्युनिकेट करना है। क्रिएटिविटी एंड इनोवेशन के Sales एंड Marketing के बंदे को आउट ऑफ द बॉक्स सोचना चाहिए, नई चीज़ें एम्ब्रेस करनी चाहिए और जो है वो क्विक उसकी अप्रोच होनी चाहिए, प्रोएक्टिव अप्रोच होनी चाहिए। उसको पता होना चाहिए कि क्या चीज़ें नई होने वाली हैं और मुझे किस तरह से इनके अकॉर्डिंगली मूव करना है। <clears throat> Networking and relationship, relationship is very important. Sales के लोग, Marketing के लोग अगर रिलेशनशिप बिल्ड नहीं करेंगे अपने कस्टमर्स के साथ, अपने इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के साथ, अपने पीयर्स के साथ, तो वो सक्सेसफुल नहीं हो सकते, बिकॉज दिस इज़ समथिंग जो आइसोलेशन में कभी भी मुमकिन नहीं है। तो जितने ज़्यादा आपके कनेक्शंस होंगे ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, उतने ज़्यादा आपके सक्सेस के चांसेस हैं। Thank you so much. This was my presentation and all about.